So hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. तो क्या हाल है जी, मौज मस्ती हो रही है कि नहीं? मौज मस्ती ना होती रहनी चाहिए, है कि नहीं? तो हम इस चैनल पे पूरी class 6 की बाल राम कथा आपकी पूरी की पूरी पढ़ चुके हैं। अगर आपने नहीं चैप्टर्स पढ़े हैं तो यार अभी के अभी जाओ पूरे चैप्टर्स पढ़ सकते हो, ठीक है। बट अब टाइम है उन्हीं चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर्स को करने का। तो आज हम पकड़ रहे हैं भाई चैप्टर 1 को और उसके सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन आंसर्स हम डिस्कस करेंगे ताकि आपका पूरा चैप्टर ए से जेड तक हो जाए रेडी। तो चलो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा वेरी शॉर्ट, मतलब पहला क्वेश्चन नहीं, पहला क्वेश्चन का टाइप है हमारा very short answer type question. सबसे छोटे छोटे जो टाइप के क्वेश्चन होते हैं ना उनको डिस्कस करेंगे जो आपको नॉलेज देंगे। पहला, अयोध्या नगर कहाँ स्थित है? आपको पता होना चाहिए कि अयोध्या नगरी सरयू नदी के किनारे स्थित है। हो गया, एकदम दिमाग में बिठा लो, सरयू नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन, उत्तरी की बहुत तेज भागा। अयोध्या किस राज्य की राजधानी थी? वहां के राजा कौन थे? ये तो कोई भी बता देगा। अयोध्या के अयोध्या के अवध के कौशल राज्य की राजधानी थी। अयोध्या जो था अवध के कौशल राज्य की राजधानी थी। राजा दशरथ अयोध्या के कौन थे? राजा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा दशरथ किसके पुत्र थे? राजा दशरथ किसके? रघुवंशी राजा अज, यानी कि राम के जो दादाजी थे उनका नाम था राजा अज। अब आप ये याद रखना, ठीक है। राजा दशरथ किस बात से दुखी थे? अब वो किस बात से दुखी थे? कोई संतान न होने के कारण राजा दशरथ दुखी थे। अब तुम्हें लग रहा होगा यार दुखी होने के तो उनके बहुत रीज़न हो सकते हैं कि भैया उनका बेटा चला गया वनवास इसलिए। नहीं, अभी हम सिर्फ फर्स्ट चैप्टर को डिस्कस कर रहे हैं ना, तो उसी की बातें होंगी। राजा दशरथ की कितनी रानियां थी? राजा दशरथ की 3 रानियां थीं जिनका नाम था कौशल्या, सुमित्रा और कैकेयी। वेरी गुड। चलो अब देखते हैं कुछ शॉर्ट आंसर टाइप, कितनी जल्दी जल्दी कवर कर रहे हैं ना हम। उत्तरी ज़्यादा ऊपर ही आ गया क्या मैं? हाँ जी चलो। राजा दशरथ ने वशिष्ठ मुनि से किस बात की चर्चा की और मुनि ने उन्हें क्या सलाह दी? देखो, राजा दशरथ ने रघुकुल के अगले उत्तराधिकारी यानी कि आने वाले राजा के बारे में वशिष्ठ मुनि से चर्चा की। यानी कि राजा का, राजा दशरथ का कोई बेटा नहीं हो रहा था, तो वो चाहते थे कि कैसे भी उनका एक बेटा हो, तो इसी के बारे में उन्होंने वशिष्ठ मुनि से चर्चा की। वशिष्ठ मुनि ने उन्हें पुत्रेष्टि यज्ञ करने की सलाह दी। उन्होंने बोला कि भाई एक यज्ञ होता है पुत्रेष्टि यज्ञ, उसे कर लो, उससे पुत्र पैदा हो जाता है। तो और इसी की उन्होंने सलाह दी। हो गया जी, याद हो गया? चलो वेरी गुड। अगला, पुत्रेष्टि यज्ञ की तैयारी राजा दशरथ ने किस प्रकार की? श्रृंगी ऋषि, कौन थे ऋषि? एक श्रृंगी ऋषि की देखरेख में पुत्रेष्टि यज्ञ की तैयारी हुई। यह यज्ञशाला सरयू नदी के किनारे बनाई गई थी और राजा दशरथ ने अनेकों राजाओं को बुलाया था। राजा दशरथ की 3 रानियों के किन किन पुत्रों को जन्म दिया? मतलब राजा दशरथ की 3 रानियों ने किन किन पुत्रों को जन्म दिया, तो उनको उन पुत्र बताता हूँ। देखो, कौशल्या के पुत्र थे राम, सुमित्रा के थे लक्ष्मण और शत्रुघ्न, और कैकेयी के थे भरत। ये आपको याद होना चाहिए। चलो जी, राजकुमार के शिक्षा दीक्षा के विषय में लिखिए। तो राजकुमार को शिक्षा दीक्षा के लिए गुरुकुल भेजा गया था। शिक्षा दीक्षा यानी कि शिक्षा और आदर संस्कार कल्चर के बारे में सिखाने के लिए तो उनको भेजा गया था कहाँ? गुरुकुल। वहाँ उन्होंने शस्त्रों का अध्ययन किया और शस्त्र विद्या और शास्त्रों का अध्ययन किया, यानी कि शास्त्र सीखे और शस्त्र भी सीखे। अगला, विश्वामित्र के बारे में लिखिए। विश्वामित्र पहले एक राजा थे, परंतु बाद में उन्होंने अपना राजपाट त्याग कर संन्यास ले लिया और ऋषि बन गए। उन्होंने अपने, अपना एक आश्रम बनाया जिसका नाम सिद्धाश्रम था, जिसका नाम, सॉरी ये गलत लिख दिया है, जिसका नाम होगा सिद्धाश्रम। क्लियर? अब हम बात करेंगे थोड़े और लॉन्ग, थोड़े लॉन्ग टाइप के, ठीक है। महर्षि विश्वामित्र ने राजा दशरथ से क्या मांगा? ने नहीं होगा कि से होगा। तो याद होगा आपको, उन्होंने राम और लक्ष्मण, राम को मांगा था, पर लक्ष्मण भी चले गए थे साथ में। महर्षि विश्वामित्र ने राजा दशरथ से उनके बड़े पुत्र राम को मांगा। महर्षि एक सिद्ध प्राप्त कर, करने, महर्षि सिद्धि प्राप्त करने के लिए एक यज्ञ कर रहे थे जिसमें दो राक्षस बाधा डाल रहे थे। उन्होंने केवल राम, उन्हें केवल राम ही मार सकते थे, इसीलिए उन्होंने दश-, दशरथ से या ये मांग ली। यानी कि अब देखो पूरा आपको कहानी पता होनी चाहिए। हुआ क्या, एक राजा महर्षि विश्वामित्र जब एक यज्ञ करना चाहते थे सिद्धि प्राप्त करने के लिए, उस यज्ञ को करने में दो राक्षस बड़ा परेशान कर रहे थे और उन दो राक्षसों को केवल राम ही मार सकते थे, इसलिए उन्होंने राजा दशरथ से ये मांग की। क्लियर? अपना ज्येष्ठ पुत्र मुझे दे दो। विश्वामित्र द्वारा ऐसा कहे जाने पर राजा दशरथ पर क्या असर पड़ा, उनका क्या रिएक्शन था? राजा दशरथ ज्येष्ठ पुत्र और सबसे प्रिय पुत्र के वियोग की बारे, वियोग के बारे में सोचने लगकर कांप गए। यानी कि जैसे उनको ये पता चला कि उन्हें अपने पुत्र से जुदा होना पड़ेगा, वियोग मतलब जुदा, तो उनका दिल आ कांप गया, एकदम टेंशन में आ गए बहुत ज़्यादा। उन्हें कभी उम्मीद नहीं थी कि महर्षि विश्वामित्र उनसे राम को मांग लेंगे। वे बेहोश हो गए और दरबार में सन्नाटा छा गया, वो इतना ज़्यादा टेंशन में आ गए थे। अयोध्या नगरी की सुंदरता का वर्णन कीजिए। आ सकता है ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। अयोध्या नगरी सरयू नदी के किनारे स्थित थी। अयोध्या में केवल महल ही सुंदर नहीं है, बल्कि उसकी पूरी की पूरी इमारत भी सुंदर थी। वहाँ की जो सड़क सड़कें थी वे बहुत चौड़ी थी, बाग बगीचे अति सुंदर थे। अगर सरल शब्दों में कहा जाए तो अयोध्या नगरी देखने योग्य थी, यानी कि बहुत ही सुंदर थी। अब थोड़े लॉन्ग आंसर फटाफट तीन चार करते हैं और हमारा चैप्टर खत्म। मुनि वशिष्ठ ने महाराजा दशरथ को क्या समझाया? मुनि वशिष्ठ ने राजा दशरथ को समझाया कि आपके पूर्वजों की रीति है, आपको अपना वचन पूरा करना चाहिए। अभी कहाँ तुम्हें समझ नहीं आ रहा ये क्या हो गया। देखो हुआ क्या था, जब विश्वामित्र आए, हाँ कौन विश्वामित्र नहीं, कौन से राजा आए थे, एक वो कौन से, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, हाँ, महर्षि विश्वामित्र जब आए थे और उन्होंने क्या सबसे बड़े बेटे राम को ही मांग लिया, तो उसके बाद भाई चक्कर में आ गए दशरथ तो। पर दशरथ को किसने समझाया? मुनि वशिष्ठ ने समझाया उन्हें कि भाई आपके ये जो पूर्वजों की रीति है कि अगर आपने वचन दे दिया है तो उसको पूरा करना पड़ेगा, प्राण जाए पर वचन न जाए। उन्होंने कहा कि आप राम की चिंता मत कीजिए, महर्षि एक सिद्ध पुरुष हैं, उनके होते हुए राम का कोई कुछ भी नहीं बाल बिगाड़ सकता, मतलब कुछ भी बाल भी बाका नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। मुनि वशिष्ठ की बातें सुनकर राजा दशरथ ने क्या किया? राजा दशरथ ने मुनि वशिष्ठ की बातों को स्वीकार किया, परंतु उन्हें राम को अकेले नहीं भेजना चाहते थे। उन्होंने महर्षि विश्वामित्र से प्रार्थना की और लक्ष्मण को राम के साथ भेजने की अनुमति ले ली, यानी कि परमिशन ले ली। राम और लक्ष्मण को राजा दशरथ ने अपने अपना निर्णय बताया और दोनों भाइयों ने निर्णय तुरंत स्वीकार कर लिया। उस समय भाई सब गुड बॉय हुआ करते थे, कोई बैड बॉय नहीं था, तो पापा ने जो बोला वही होगा, ठीक है। चलो अब है हमारा ओके लास्ट टू क्वेश्चंस है। इस अध्याय में राजा दशरथ की मनोदशा को प्रस्तुत कीजिए। मनोदशा यानी कि मेंटल स्टेट को। इस अध्याय में यानी कि इस चैप्टर में राजा दशरथ की मनोदशा दयनीय है, यानी कि दया करी जा सकती है ना, सैड, दुखी है, करुणापूर्ण है, मतलब करुणा आती है जिस पे। पहले वे संतान न होने के कारण दुखी थे, पहले उनके बेटा नहीं था इसलिए दुखी थे। संतान प्राप्ति के बाद उनके जीवन में खुशियां आईं, परंतु जब राजकुमार दीक्षा प्राप्ति के लिए गुरुकुल गए तो वे फिर से दुखी हो गए। यानी कि थोड़ा मतलब बच्चे आए खुश हो गए, बट कुछ टाइम बाद वो बच्चे पढ़ने चले गए, वो फिर दुखी हो गए। जब राजकुमार बड़े होकर वापस अयोध्या आए तब महर्षि विश्वामित्र आ गए और उन्होंने अपने साथ ले जाने का वचन मांग लिया। अब बेचारे करते तो करते क्या, राजा दशरथ ने अपने कुल की नीति के अनुसार अपना वचन तो पूरा किया, पर दुखी मन से राम और लक्ष्मण को महर्षि विश्वामित्र के साथ भेज ही दिया। चलो, जब राजकुमार विदा हो रहे थे उस समय अयोध्या राजमहल की स्थिति की व्याख्या कीजिए। यानी कि जब राज दोनों राजा जा रहे थे राम और लक्ष्मण, तब स्टेट क्या थी सबकी। राजा दशरथ ने अपना निर्णय राजकुमारों को बताया और उन्होंने ये निर्णय स्वीकार भी किया तुरंत के तुरंत। राजमहल में सबको इस बात की सूचना दी गई, जिस कारण सभी लोग बहुत दुखी हो गए। मान, माता कौशल्या इस निर्णय से दुखी थी, परंतु उन्होंने राजा का निर्णय स्वीकार किया। सभी ने भाव विभोर होकर यानी कि बहुत ही इमोशनल होकर महर्षि के साथ राजकुमारों को विदा किया। वेरी लास्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं। राजा दशरथ ने महर्षि से क्या विनती की और उस पर महर्षि ने क्या प्रतिक्रिया दी? राजा दशरथ ने महर्षि से विनती करते हुए कहा कि वे अपने साथ राम को न लेकर जाएं। राम अभी 16 वर्ष के भी नहीं हैं, वे मायावी राक्षसों से कैसे लड़ेगा। उन्होंने महर्षि से कहा कि वे अपने साथ राजा दशरथ की पूरी सेना ले जाएं। उन्होंने स्वयं महर्षि के साथ जाकर राक्षसों से युद्ध करने की भी बात की। मतलब उन्होंने बोला आप राम को छोड़ो, आप मैं मैं चल रहा हूँ आपके साथ, पूरी सेना लेके चल रहा हूँ, आप बताओ।
मगर उनकी बातें सुनकर महर्षि क्रोधित हुए, परंतु वे जानते थे कि क्रोध करने से यज्ञ का अनुष्ठान पूरा नहीं हो पाएगा। पर उन्हें गुस्सा तो बहुत आया कि यार ये मेरी वचन तोड़ रहा है, बट उन्होंने गुस्सा नहीं किया क्योंकि उन्हें पता था अगर गुस्सा हुआ तो उनका जो पूरी मेडिटेशन है वो खराब हो जाएगी। तो with this we come to an end of this chapter के क्वेश्चन आंसर्स। ये चैप्टर पूरी तरह घूम रहा है आपका जब विश्वामित्र जो थे वो राम और लक्ष्मण को ले गए थे अपने साथ एक छोटे से मिशन के लिए, है कि नहीं? तो चलो अब इसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं। महर्षि विश्वामित्र ने नदी तट पर राजकुमारों से क्या कहा? तो नदी तट पर विश्वामित्र ने राजकुमारों से कहा कि आज की रात्रि यानी कि आज की रात हम नदी के किनारे विश्राम करेंगे, यानी कि इसी नदी के किनारे हम रुक जाएंगे। और क्यों? क्योंकि मैं तुम्हें कुछ विद्याएं सिखाना चाहता हूँ। इन्हें सीखने के बाद कोई तुम पर प्रहार नहीं कर सकेगा, उस समय भी जब तुम नींद में रहो। विश्वामित्र ने दोनों भाइयों को बला अतिबला नाम की विद्याएं सिखाईं। तो आगे समझ में, उन्होंने बोला कि आज की रात हम यहीं रुकेंगे क्योंकि मुझे तुम्हें कुछ ऐसी विद्याएं सिखानी है जिससे तुम पे कोई कभी वार नहीं कर सकेगा। आगे समझ में ना? चलो वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, विश्वामित्र ने दोनों भाइयों को असली खतरा किससे बताया? तो देखो, विश्वामित्र ने दोनों भाइयों को असली खतरा राक्षसी ताड़का से बताया। किससे? एक राक्षसी है ताड़का, जो, जो वन को पूरा घेरे हुई है, जो पूरे वन पे इस समय कब्जा कर रखा है और किसी को भी ढंग से जीने नहीं दे रही। तो उससे बताया कि असली खतरा वो नदी के पार जंगल में रहती थी। क्लियर? अगला क्वेश्चन, विश्वामित्र कौन थे? वो राजा दशरथ के पास क्यों आए थे? विश्वामित्र स्वयं शक्तिशाली और एक वीर राजा हुआ करते थे। बाद में अपना राजपाट छोड़कर उन्होंने संन्यास ग्रहण कर लिया। जंगल में उन्होंने सिद्ध आश्रम बना लिया, वो उन्होंने खुद बनाया था अपना। वे सिद्ध के लिए एक यज्ञ कर रहे थे, सिद्धि के लिए, यानी कि मेडिटेशन में आपको कहते हैं ना कि मोक्ष प्राप्त हो जाता है, उसी तरीके के सिद्धि के लिए वो एक यज्ञ कर रहे थे जिसमें दो राक्षस बाधा डाल रहे थे। अब उन राक्षसों का वध के लिए राम को अपने साथ ले जाने के लिए वो दशरथ के पास आए थे कि राम ही मैं लेके जाना चाहता हूँ जो उन दो राक्षसों का वध कर सकता है। नेक्स्ट प्रश्न, थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको और अच्छे से, ओहो ये तो ज़्यादा ही हो गया है ना, चलो इतना ही ठीक है अभी। फोर्थ क्वेश्चन, किस किस का विवाह किस किस के साथ हुआ था? देखो, राम का विवाह सीता के साथ हुआ था, लक्ष्मण का विवाह उर्मिला के साथ हुआ था, भरत का विवाह मांडवी के साथ था और शत्रुघ्न का विवाह श्रुतकीर्ति के साथ संपन्न हुआ। ये चारों भाई के विवाह किस किस के साथ हुए, इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है तो हमें पता होना चाहिए। मांडवी और श्रुतकीर्ति राजा जनक के छोटे भाई कुशध्वज की पुत्रियां थीं और बाकी दोनों तो आपको पता है ना, राम और सीता, सीता और, और कौन थी? सीता के साथ उर्मिला, ये दोनों स्वयंवर में थी।
चलिए प्रश्न पांच यानी कि फिफ्थ क्वेश्चन, राजा दशरथ के दरबार में ऐसी कौन सी घटना घटी जिससे वे काफी उदास हो गए? तो राजा दशरथ के राज्य में चारों तरफ खुशियां छाई हुई थी, तभी वहां कौन आ गया? ऋषि विश्वामित्र आ गए। क्यों आ गए? क्योंकि वो राम को ले जाना चाहते थे। महर्षि के स्वागत सत्कार के बाद राजा दशरथ ने कहा कि मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ, आपके आदेश पर का पूरी पालन होगा, आपके आदेश का पूरी तरह पालन होगा। यह सुन विश्वामित्र ने अपने यज्ञ की रक्षा के लिए राम को मांगा और ये सुनकर राजा दशरथ काफी उदास हो गए कि बताओ राम को मांग लिया, अब बेचारे वो डर गए कि कहीं मेरे बेटे को कुछ हो ना जाए। अगला क्वेश्चन, राजा दशरथ ने राम को महर्षि विश्वामित्र के साथ जाने की अनुमति कैसे दे दी? तो देखो, जब मुनि वशिष्ठ ने राम की शक्ति के बारे में बताया, उनसे रघुकुल की रीति का पालन करते हुए अपना वचन निभाने को कहा। यानी कि जो एडवाइज़र थे किसके, राजा जनक के, यानी कि राम के पापा के, वो कौन थे? वो थे ऋषि वशिष्ठ, जो उनकी कोर्ट में रहते थे, है ना। तो उन्होंने बोला कि देखिए राम जो है ना वो बहुत शक्तिशाली है, तो आप उसके लिए टेंशन मत लो। दूसरी चीज़, आपके खानदान, हमारा जो रघुकुल है, ये उसकी रीत है कि प्राण जाए पर वचन न जाए। यानी कि अगर आपने एक बार जो विश्वामित्र हैं उनसे बोल दिया कि आप जो भी मांगोगे मैं दूंगा, तो अब आप पीछे नहीं हट सकते। उन्होंने बताया कि विश्वामित्र के साथ राम साथ रहकर राम उनसे अनेक नई विद्याएं सीख सकेंगे। उनको समझाने पर राजा दशरथ ने राम को जाने की अनुमति दे दी, लेकिन उन्होंने राम के साथ लक्ष्मण को भी जाने को कह दिया कि भाई एक को और ले जाओ ताकि दोनों भाई एक दूसरे की रक्षा कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है इस क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्वामित्र की बात सुनकर राजा दशरथ की मनोस्थिति यानी कि मेंटल स्टेट कैसी थी? महर्षि विश्वामित्र की बात सुनकर पुत्र वियोग यानी कि पुत्र से दूरी हो जाने के लिए जो दुख होता है ना उसे कहते हैं पुत्र वियोग की आशंका से राजा कांप उठे और बेहोश होकर गिर पड़े। होश आने पर पुनः मूर्छित हो गए। पुनः मूर्छित यानी कि फिर से बेहोश होने वाले। वह राम से बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे। वे राम के बिना रहने में असमर्थ थे, यानी कि उसके बिना वो रह ही नहीं सकते थे। उन्हें बार बार यह आशंका भी सता रही थी कि सोलह वर्षीय राम मायावी राक्षसों का मुकाबला कैसे कर पाएगा। इसी चिंता से वे काफ़ी डरे हुए थे, है ना। चलो अगला क्वेश्चन, ताड़का कौन थी? ये इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ताड़का के बारे में, और सेकंड लास्ट क्वेश्चन भी है। ताड़का एक राक्षसी थी। जब राम ने धनुष की प्रत्यंचा की खींचकर छोड़ा, उसकी टंकार सुनकर ताड़का गरजती हुई राम की ओर दौड़ पड़ी। वह क्रोध से भरकर राम की ओर दौड़ पड़ी दौड़ी। उसने पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। राम ने उस पर बाण चलाया, लक्ष्मण ने भी निशाना साधा। राम का एक बाण उसके हृदय में लगा और उसकी मृत्यु हो गई। तो ताड़का का वध किसने कर दिया? श्री राम ने कर दिया।
अब देखो, सुंदरवन का नाम ताड़का वन कैसे पड़ गया था? सुंदरवन कौन सी जगह थी जहां पे ताड़का रुकी हुई थी? ताड़का एक राक्षसी थी, जिस वन में रहती थी उसके भय के कारण उसका नाम ही ताड़का वन पड़ गया था। सुंदरवन नदी के पार था। वे अत्यंत घना और दुर्गम यानी कि गहरा जंगल था। उसके डर से वहां कोई नहीं आता जाता था। जो भी उधर जाता था ताड़का उस पर अचानक आक्रमण कर कर मार डालती थी। अतः उसके भय और आतंक के कारण सुंदरवन का नाम क्या पड़ गया? ताड़का वन पड़ गया। विवाह के ठीक पहले विदेहराज ने राजा दशरथ से क्या कहा? अब विवाह से ठीक पहले विदेहराज ने महाराज दशरथ से कहा, राजन, राम ने मेरी प्रतिज्ञा पूरी कर बड़ी पुत्री सीता को अपना लिया। मेरी इच्छा है कि छोटी पुत्री उर्मिला का विवाह लक्ष्मण से हो जाए। मेरे छोटे भाई कुशध्वज की पुत्रियां मांडवी और श्रुतकीर्ति भरत तथा शत्रुघ्न से ब्याही जाएं। राजा दशरथ ने उनके इस प्रस्ताव को तुरंत स्वीकार कर लिया। तो हुआ क्या था यहाँ पे, जब स्वयंवर में गए थे कौन, आपके विश्वामित्र लेके गए थे राम और लक्ष्मण को, तो वहां पे सीता ने किसे पसंद करा? राम को, क्योंकि राम ने जो चैलेंज था, जो शिव धनुष को उठाने का, वो पूरा कर दिया था। इतने खुश हो गए ये चीज़ जान के कौन, उनके जो विदेहराज यानी कि सीता के जो पापा थे वो बहुत खुश हो गए। तो उन्होंने एक ऑफर दिया किनको, राम के पापा को, कि मेरी दूसरी बेटी का लक्ष्मण के साथ और बाकी जो दो बेटियां मेरे भाई की, उनकी जो शादी है वो बाकी के जो दो भाई बचे उनके साथ करवा दी जाए। और इसको बहुत ही खुशी खुशी के साथ दशरथ ने स्वीकार कर लिया था। जनकपुरी की शोभा का वर्णन जरा पाठ के आधार पर कीजिए। जनकपुरी कौन सी जगह थी? जहां सीता का जो शहर था जनकपुरी। विवाह के अवसर पर जनकपुरी नगरी जगमगा रही थी। हर मार्ग पर तोरणा तोरण तेरण द्वार पर बने थे। प्रवेश द्वारों पर, द्वारों यानी कि गेट, ठीक है, तो तोरण द्वार यानी कि जो बड़े सुंदर सुंदर एंट्रेंस वो बने होते हैं, पर बंधनवार एवं घरों में मंगल गीत गाए जा रहे थे। वहाँ की महिलाएं राम सीता की जोड़ी की झलक पाने का उत्सुकता उत्सुक प्रतीत होती थी, यानी कि बहुत ज़्यादा वो उत्सुक थी उसके लिए, है ना। चलो, इसी के साथ पूरा चैप्टर हो चुका है आपका। क्वेश्चन नंबर वन, राजा दशरथ राम का राज्याभिषेक क्यों करना चाहते थे? राजा दशरथ बूढ़े हो गए थे, है ना, बूढ़े हो चले थे। उन्होंने राम को सामा साम्राज्य के कामकाज में शामिल करना शुरू कर दिया था। राम इस जिम्मेदारी को अच्छी तरह निभा रहे थे, प्रजा भी उन्हें चाहती थी, इसीलिए राजा दशरथ राम का राज्याभिषेक करना चाहते थे। सिंपल सी बात यह है कि राम एक परफेक्ट राजा बनने को तैयार बैठे थे, प्रजा उन्हें चाहती थी, वो हर चीज़ में इंटेलिजेंट थे, बहुत ही दयावान थे, एक परफेक्ट राजा थे। तो इसीलिए राजा दशरथ जब थोड़े बुढ़े हो गए तो उन्हें लगा कि ये एकदम सही टाइम है कि राम को राजा बना देना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर टू, राम की राज्याभिषेक की खबर सुनकर मंथरा को क्यों जल भुल मंथरा क्यों जल भुन गई, यानी कि उसको क्यों जलन हो गई। मंथरा कौन थी? मंथरा थी कैकेयी की दासी, काम करने वाली। मंथरा रानी कैकेयी की मुंह लगी दासी थी, यानी कि जबरदस्ती चिपकी हुई। कैकेयी का हित उसके लिए सर्वोपरि था। वो ऐसी थी कि उसके लिए कैकेयी से ज़्यादा दुनिया में कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। वो सबसे ज़्यादा चाहती थी कि कैकेयी के लिए अच्छा हो। अब वो रानी से बहुत ही ज़्यादा प्रेम करती थी, रानी भी उससे रानी भी उसको बहुत ज़्यादा मानती थी। अब राम का राज्याभिषेक मंथरा को कैकेयी के विरुद्ध एक षड्यंत्र लगा। राम का राज्याभिषेक मंथरा को लगा कि ये कैकेयी के लिए ना एक गलत चीज़ है, उसके लिए षड्यंत्र है जो राजा कर रहे हैं। इस कारण वे राज्याभिषेक की खबर सुनकर जल भुन गई, एकदम जल गई। मंथरा ने रानी कैकेयी को क्या बात समझाई, यही बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी रामायण यहीं से शुरू हुई ना। मंथरा ने रानी कैकेयी को ये बात कही कि तुम्हारे सुखों का अंत होने वाला है। महाराज दशरथ ने कल सुबह राम का राज्याभिषेक करने का निर्णय कर लिया है। अब यदि राम राजा बने तो भरत उनके दास बन जाएंगे, उनके नौकर बन जाएंगे जो कैकेयी के बेटे थे, और उन्हें स्वयं कौशल्या की दासी बनना पड़ेगा। अतः अच्छा यही है कि दशरथ से समय रहते वचन मांग लो, वही वचन जिसे देने का संकल्प उन्होंने पहले दिया था। पहले वचन में भरत के लिए राजगद्दी तथा दूसरे वचन में राम के लिए चौदह वर्ष का वनवास मांगने की सलाह मंथरा ने कैकेयी को दी, है ना। क्योंकि बहुत साल पहले कभी राजा ने कैकेयी को प्रॉमिस कर दिया था कि कोई भी दो तुम वरदान मांगोगी मैं दूंगा, तो वही उसने बोला कि आज मौका है तुम उनसे मांग लो। चलो क्वेश्चन नंबर फोर, मंथरा ने रानी कैकेयी को क्या उपाय बताया? मंथरा ने रानी कैकेयी से कहा कि वे मैले कपड़े पहनकर कोप भवन, यहाँ जो गुस्सा होकर बैठ जाते हैं ना, कोप भवन में चली जाए। महाराज आए तो उनकी ओर मत देखना, बात भी मत करना, वे तुम्हारा दुख नहीं देख सकेंगे। जब वे मानने लगेंगे, जब वे मनाने लगेंगे, मतलब क्योंकि तुम गुस्सा दिखाना कि तुम गुस्सा हो, और जब वो मनाने आए बस उसी समय पिछली बात याद दिलाकर दोनों वचन मांग लेना। ओह, गलती से ज़्यादा ही कट गया। चलो जी, फिफ्थ क्वेश्चन, कैकेयी ने अंतिम हथियार के रूप में राजा दशरथ के ऊपर क्या किया? अंतिम हथियार यानी कि जब राजा दशरथ मान ही नहीं रहे थे तो लास्ट ऑप्शन क्या बचा था। अब रानी ने राजा दशरथ पर दबाव बनाने के लिए अपना अस्त्र चलाते हुए कहा, अपने वचन के पीछे हटना रघुकुल की रीति नहीं है। यानी कि रघुकुल जो पूरा वंश था राम का, उसमें ऐसा माना जाता था कि प्राण जाए पर वचन न जाए। तो आखिरी में उन्होंने बस यही याद दिला दिया कि देखिए महाराज, आपने मेरे को वचन दिया था, अब आप देख लो, अगर आप पीछे हटोगे तो ये आपकी कुल के खिलाफ है। आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं, पर तब आप दुनिया को मुंह दिखाने योग्य नहीं रहेंगे। अगर आप वचन पूरा नहीं करेंगे तो मैं विष पीकर आत्महत्या कर लूंगी, ये कलंक आपके माथे रहेगा। मतलब उन्होंने क्या खतरनाक एकदम लास्ट वार्निंग दी कि अगर आपने मेरी बात नहीं मानी ना तो मैं जहर पी के मर जाऊंगी, पर आप देख लो फिर आपके ऊपर ज़िंदगी भर ये कलंक रहेगा। मतलब फुल ब्लैकमेल कर दिया राजा को।
नेक्स्ट, कैकेयी द्वारा वरदान मांगे जाने पर दशरथ की क्या दशा हुई? कैकेयी द्वारा वरदान मांगे जाने पर महाराज दशरथ हैरान रह गए, बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो गए। उनका चेहरा सफ़ेद पड़ गया, उन पर मानो वज्रपात हो गया हो। वज्रपात यानी कि एक एटम बम गिर गया हो। वे कुछ बोल ही नहीं पाए, वे मूर्छित होकर गिर पड़े। कुछ देर बाद होश में आने पर वे कातर भाव से कैकेयी से बोले, ये तुम क्या कह रही हो? वे बार बार कैकेयी की मांग अस्वीकार करते रहे, पर कैकेयी अपनी जिद पर अड़ी रही। वो दोबारा बेहोश हो गए और रात भर बेसुध पड़े रहे। यानी कि उनका इतना बुरा हाल हो गया था कि उन्हें यही नहीं पता चल रहा था कि वो क्या बोलें, कैसे बोलें। उठ रहे थे फिर बेहोश हो जा रहे थे और वो पूरी रात ऐसे ही पड़े रहे। नाउ कुछ कुछ तीन लॉन्ग आंसर क्वेश्चन करेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। राजा दशरथ ने राम के राज्याभिषेक का निर्णय क्यों लिया था? पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, थोड़ा शॉर्ट में अभी इसे थोड़ा ढंग से डिस्कस कर लेते हैं। पता है तुमको, बस थोड़ा वर्ड्स मिल जाए तुम्हारे दिमाग को लिखने के लिए। राजा दशरथ बूढ़े हो गए थे। उन्होंने मुनि वशिष्ठ से विचार विमर्श करके दरबार में कहा, मैंने लंबे समय तक राजा राजकाज चलाया, अब मेरे अंग शिथिल हो गए हैं, यानी कि बुढ़े हो गए हैं। राम चारों भाइयों में बड़े हैं। जब से वो सीता स्वयंवर के बाद अयोध्या वापस आए थे, राजा दशरथ ने उन्हें राजकाज में शामिल करना शुरू कर दिया था। राम भी ये जिम्मेदारी को बहुत अच्छे से उठा रहे थे, इसीलिए अतिरिक्त विद्वता, विनम्रता और पराक्रम में वे काफ़ी आगे थे। यानी कि जितनी भी क्वालिटीज़ होती है ना एक इंसान में, इंटेलिजेंस, काइंडनेस और पराक्रम, उनका हार्डवर्क, ये सारी चीज़ें उनके अंदर बहुत अच्छे से थी। राज्य की प्रजा उन्हें काफ़ी चाहती थी, मतलब वो बहुत पॉपुलर थे पूरी अपनी प्रजा में। दशरथ उन्हें प्यार करते थे। दरबार में राम का काफ़ी सम्मान भी था। तो ये सब देखकर राजा दशरथ ने उन्हें युवराज बनाने का निर्णय ले लिया और उनका राज्याभिषेक। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोप भवन में कैकेयी और राजा दशरथ के बीच क्या वार्तालाप हुई? चलो देखो, थोड़ा लंबा है बट डोंट वरी, आपको सिर्फ ध्यान से मेरी बात सुननी है और कुछ नहीं। जब राजा दशरथ कोप भवन में पहुंचे तो वहां दृश्य देखकर हैरान रह गए, क्योंकि वहां वो गुस्से में पड़ी थी। कैकेयी, उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। महाराज दशरथ ने कैकेयी से पूछा, तुम्हें क्या दुख है? तुम अस्वस्थ हो, राजवैद्य को बुलाया जाए क्या? मतलब तुम कोई दिक्कत है तो मैं अभी वैद्य को बुलाऊं, डॉक्टर को बुलाऊं? पर कोई उत्तर नहीं मिला। कैकेयी रोती रही। दशरथ कैकेयी से बोले कि तुम मेरी सबसे प्रिय रानी हो, मैं तुम्हें खुश देखना चाहता हूँ, किंतु कुछ भी उत्तर नहीं मिला। वे कैकेयी तब कैकेयी ने कहा कि हाँ मैं बीमार हूँ, मैं अपनी बीमारी के बारे में आपको बताऊंगी, पहले आप मुझे एक वचन दें कि जो मांगूं उसे पूरा करेंगे। राजा दशरथ ने तुरंत हामी भर दी, अरे बिल्कुल यार, तुम जो बोलो वो तुरंत पूरा होगा। उन्होंने राम की सौगंध खाकर वचन पूरा करने को कहा। राजा दशरथ राम की सौगंध ली थी तो कैकेयी उठकर बैठ गई और बोली, आप मुझे दो वरदान दें जो आपने वर्षों पहले रणभूमि में देने का संकल्प लिया था, कि आपने जो मुझे बहुत टाइम पहले प्रॉमिस किया था ना, वो आज आपको पूरे करने हैं।
और उसने बोल दिया मेरा पहला वरदान क्या है कि भरत को राजगद्दी तथा दूसरा वरदान है राम को चौदह वर्ष का वनवास। राजा दशरथ ये सुनकर मूर्छित हो गए, गिर पड़े और होश में आने पर बोले, ये तुम क्या कह रही हो? मुझे विश मुझे विश्वास नहीं होता कि मैंने सही सुना। कैकेयी अपनी बात पर अड़ी रही। उसने धमकी दी, अगर आप वरदान नहीं देंगे तो मैं विष पीकर आत्महत्या कर लूंगी, ये कलंक आपके माथे रहेगा। तो ये बात हुई थी। एंड चलो अब देखते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है, डोंट वरी। चलो जी लास्ट क्वेश्चन, मंथरा पर कैकेयी की डांट का असर क्यों नहीं हुआ? उसने कैकेयी से अपनी बात किस तरह मनवा ली? अब मंथरा जब ने जब अपनी बात जाके कैकेयी को बताई थी ना, तो पहले तो डांट के भगा दिया था कैकेयी ने कि पागल है, भड़का रही है मुझे, बट उसके बाद भी उसको कोई असर नहीं हुआ। क्यों? देखो, मंथरा कैकेयी की दासी थी, उसे कैकेयी से काफ़ी लगाव था, मतलब वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। उसके लिए कैकेयी और भरत का हित ही सर्वोपरि था। उसके लिए कैकेयी और उसका बेटा, वो बस उन दोनों को सबसे ऊपर देखना चाहती थी। कैकेयी भी उसे बहुत मानती थी, इसीलिए उसे कैकेयी की डांट का बुरा ही नहीं लगता था तथा उस पर कोई असर नहीं होता था। उसने अपनी बात मनवाने के लिए कैकेयी को भोली और नादान कहा। उसने कैकेयी से कहा कि तुम्हारे सुखों का अंत होने वाला है, आप कौशल्या के रानी बनते ही तुम दासी बन जाओगी और भरत दास बनकर रहेगा। राम के बाद उसका पुत्र ही अगला राजा होगा। राम का राज्याभिषेक होते ही वे भरत को राज्य से बाहर निकाल देंगे। उसकी ऐसी बातें कैकेयी पर असर कर जाती हैं और वे राजा से अपनी बात मनवा लेती है। और इसी के साथ हमारा चैप्टर भी समाप्त हो जाता है, है कि नहीं? चलो पहला क्वेश्चन है, महामंत्री सुमंत ने महल में जाकर क्या देखा? बताओ भाई क्या देखा, ऐसा क्या देख लिया? तो दरअसल हुआ क्या था, सुमंत ने महल में जाकर देखा कि महाराज दशरथ पलंग पर पड़े हैं, बड़े दुखी बेचारे, बड़े बुरी हालत में। वो बीमार दीनहीन से लगे लगते थे, मतलब बड़े बीमार लग रहे थे, दीनहीन मतलब बेचारे, अर्धचेतना, अर्धचेतन अवस्था में थे, कुछ बोल नहीं पा रहे थे। अर्धचेतन मतलब बेहोश भी थे, उठे भी थे और कुछ बोल ही नहीं पा रहे थे, क्योंकि उनसे क्या मांग लिया था कैकेयी ने, चौदह वर्ष का वनवास मांगा था राम के लिए, और राम को तो वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे, तो इसीलिए वो बेचारों की हालत खराब हो गई। अब राम के निवास का दृश्य कैसा था, सुमंत ने वहां आगमन पर क्या प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया हुई? राम का निवास जहां राम रह रहे थे वहां पे क्या हालत थी? देखो, राम के निवास के सामने काफ़ी भीड़ लगी थी। क्यों? क्योंकि सबको पता था श्री राम जाने वाले हैं। लक्ष्मण जी भी वहां मौजूद थे, चारों तरफ काफ़ी चहल पहल थी। सॉरी सॉरी सॉरी, वो इसलिए नहीं भीड़ थी क्योंकि लोगों को लग रहा था, वो भीड़ इसलिए थी क्योंकि लोगों को लग रहा था राम का आज राज्याभिषेक है, श्री राम तो आज राजा बनेंगे, तो लोग बड़े खुश थे, भीड़ लगाए खड़े थे, लक्ष्मण भी वहीं थे, चारों तरफ बहुत चहल पहल थी। भवन को बहुत सुंदर सजाया गया था, उसकी सुंदरता देखते ही बनती थी, ऐसा लगता था देखते ही रहो। सुमंत के वहां पहुंचते ही शोर शराबा काफी बढ़ गया। लोगों ने समझा कि वो राज्याभिषेक के लिए राम को आमंत्रित करने आए हैं। अब सुमंत के वहां पहुंचते ही लोगों को लगा, लोग चिल्लाने लगे, ओ हेलो हेलो, मतलब खुश हो गए लोग एकदम, है ना। और क्या बोलने लगे, चलो अब राम राजा बनने वाले हैं और उसका इन्विटेशन आ गया।
सुमंत ने राम को बताया कि महाराज दशरथ ने उन्हें बुलाया है। दोनों राजकुमार राजसी वस्त्रों में ससुसज्जित होकर महाराज दशरथ से मिलने गए। मतलब राजसी वस्त्रों में एकदम तैयार होके वहां गए। अचानक बुलावे का कारण वे दोनों भाई समझ नहीं पा रहे थे। दरबार में जनता राम की जय जयकार में लगी हुई थी। जनता बेचारी, उन्हें कुछ पता ही नहीं था। अगला प्रश्न, कैकेयी ने राम से क्या कहा? जब राम वहां पहुंचे तो दशरथ की हालत तो बहुत खराब थी। तो क्या बताया सब कुछ कैकेयी ने बताया। क्या बताया? कैकेयी ने राम से कहा कि महाराज दशरथ ने उन्हें एक बार दो वरदान दिए थे। उसने कल रात उनसे दोनों वरदान मांग लिए और क्या मांगा उनमें? अब वे दिए दिए हुए वचन से पीछे हट रहे हैं। ये रघुकुल की रीति के विरुद्ध है। मैं चाहती हूँ कि राज्याभिषेक भरत का हो और राम को चौदह वर्ष का वनवास हो। महाराज यह बात तुमसे नहीं कह पा रहे हैं। तो जब महाराज खुद नहीं कह पाए तो कैकेयी ने सारी बात कह डाली। अब राम ने क्या क्या तर्क देकर सीता को वन जाने से रोकना चाहा और सीता ने राम के साथ वन जाने के लिए क्या तर्क दिया। अब देखो, जब वन वाली बात हुई तो सीता तो बोल मतलब कहने लगी कि मैं चलूंगी तुम्हारे साथ, है ना, आप मेरे हस्बैंड हैं, मैं आप जहाँ रहोगे मैं वहीं रहूंगी। पर राम ने क्या क्या बोला, देखो, राम ने सीता को साथ न जाने के लिए तर्क देते हुए समझाया कि वन का जीवन बहुत कठिन है। वहाँ न तो रहने का ठिकाना होता है, न अच्छा भोजन मिल पाता है। वहाँ कदम कदम पर कठिनाइयाँ खड़ी होती रहती हैं। आप महलों में पली हैं, मतलब आप बचपन से महलों में रही हैं, अतः आप महल में ही रहिए। सीता ने राम के साथ वन जाने के लिए तर्क देते हुए कहा कि मुझे पिताजी ने आदेश दिया था कि मैं छाया की भांति सदा आपके साथ रहूं। सीता क्या बोलती हैं? सीता बोलती है मेरे पापा ने देखो मुझसे कहा था कि मैं एक छाया की तरह आपके साथ रहूं, इसीलिए मैं आपके साथ वन जाऊंगी जाऊंगी, है ना। राम ने वन गमन में दृश्य का वर्णन करें। जब राम वन को जा रहे थे तो क्या दृश्य था उसको एक्सप्लेन करते हैं। देखो, राम, लक्ष्मण और सीता जब सत सबसे अनुमति लेकर वन गमन को निकले तो नगरवासी भी उनके रथ के पीछे दौड़ने लगे। इतना सेंटी सीन था यार, जब मैं एक्सप्लेन कर रहा था ना, मतलब मैं इमोशनल हो गया था। आप सोचो, राम बस निकल ही रहे थे कि पूरी जनता आंखों में आंसू लिए उनके पीछे पीछे भागती रही। राजा दशरथ और कौशल्या भी उनके पीछे पीछे गए। उन सबकी आंखों में आंसू थे। पुरुष, महिलाएं, बूढ़े, जवान, बच्चे उनके पीछे पीछे मीलों तक नंगे पांव दौड़ते रहे। ये देखकर राम भावुक हो गए। उन्होंने सुमंत से रथ और तेज चलाने को कहा ताकि लोग थक कर उन्हें उनके पीछा करना बंद कर दें, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा देख नहीं पा रहे थे उस चीज़ को। वन जाने से पूर्व जब राम पिता से आशीर्वाद लेने गए तो उन्होंने क्या कहा? जब राम वन जाने से पहले पिता से आशीर्वाद लेने पहुंचे तब राजा दशरथ ने कहा, पुत्र मेरी मति मारी गई है, मैं वचनबद्ध हूँ, मतलब मैं वचन में बंधा हुआ हूँ, ऐसा निर्णय करने के लिए विवश हूँ, पर तुम्हारे ऊपर कोई बंधन नहीं है। मुझे बंदी बनाकर राजपाट संभालो, ये राज सिंहासन तुम्हारा है, केवल तुम्हारा। उन्होंने क्या बोला, देखो मैं तो अपने वचन में बंधा हुआ हूँ इसलिए कुछ कर नहीं पा रहा, मगर तुम क्यों कर रहे हो, तुम्हारे ऊपर तो कोई बंधन नहीं है, तुम मुझे मतलब मुझे बंदी बना लो और तुम ये पूरा राजपाट संभालो, क्योंकि ये पूरा राज्य तुम्हारा है।
दीन भाव दशरथ को देख सुमंत के मन में अनेक शंकाएं उठी। कैकेयी ने सुमंत की शंकाओं का निधन कैसे किया? जब सुमंत ने देखा राजा को इतनी बुरी हालत में तो उसके दिमाग में बहुत सारी टेंशन उठी। तो कैकेयी ने कैसे समझाया? सुमंत राजभवन जैसे ही पहुंचे तो उन्होंने देखा कि महाराज दशरथ पलंग पर पड़े हैं। यह देखकर सुमंत के मन में शंकाएं हुई, लेकिन उनके निवारण के लिए कैकेयी ने कहा कि मंत्रीवीर कि मंत्रीवर, चिंता की कोई बात नहीं है। महाराज राज्याभिषेक से राज्याभिषेक के उत्साह में पूरी रात जगे हैं, लेकिन बाहर निकलने से पहले राम से बातचीत करना चाहते हैं। अब कैकेयी ने उनसे झूठ बोल दिया। कैकेयी ने बोल दिया आप टेंशन मत लो, ये ठीक है, बस थोड़ा रात भर सोए नहीं है, आप एक काम करो पहले राम को बुलाओ, इन्हें राम से कुछ बात करनी है। इसके बाद राजा दशरथ ने बहुत ही दीन भाव से बुलाने की आज्ञा दी। इस तरह सुमंत की शंकाओं का निवारण हुआ। अगला प्रश्न, राजा दशरथ कैकेयी को मनाने में असफल रहे, पर कैकेयी के चेहरे पर प्रसन्नता कैसे जागी? अब राजा दशरथ कैकेयी को मनाने में असफल तो रहे, कैकेयी के चेहरे पर प्रसन्नता कैसे हुई? देखो, राजा दशरथ कैकेयी को नहीं मना सके, पर राम के आने के बाद कैकेयी ने बताया कि महाराज दशरथ ने मुझे एक बार दो वरदान दिए थे, मैंने कल रात दोनों वरदान मांग लिए कि ये रघुकुल की रीत है, मतलब वो पूरा पूरा जो बार बार आ चुका है। अब राम ने माता की माता की बातों को सुनकर दृढ़ता से कहा, पिता का वचन अवश्य पूरा होगा। तो खुशी उसे कब आई? जब वो राम से मिली। राम ने कहा पिता का जो वचन है वो पूरा होगा, भरत को राज्यगद्दी दी जाएगी और आज ही मैं वन को चला जाऊंगा। राम की ऐसी बात सुनकर कैकेयी का चेहरा प्रसन्न उठा। उसे लगा वाह, जो मैं चाहती थी वो तो हो गया। सुमंत का खाली रथ अयोध्या पहुंचने पर अयोध्या वासियों की क्या प्रतिक्रिया हुई? सुमंत जो कि राम को वन में छोड़ने गए थे, जब वो वहां से वापस लौटे तो क्या हालत थी? सुमंत का खाली रथ अयोध्या पहुंचने पर अयोध्या वासियों ने उन्हें घेर लिया। उनसे राम, सीता और लक्ष्मण के बारे में अनेक प्रश्न पूछे। उन्होंने पूछा, महामंत्री राम कहाँ हैं, सीता कैसी हैं, लक्ष्मण कैसे हैं, वो कहाँ रहते हैं, क्या खाते हैं? उनके उत्तरों से किसी को भी संतोष नहीं हुआ। महाराज दशरथ की बेचैनी बढ़ती गई और राम के वन गमन के छठे दिन उन्होंने प्राण त्याग दिए। इसी के साथ ये चैप्टर हुआ था समाप्त और ये क्वेश्चन आंसर भी हो गए हैं समाप्त। पहला क्वेश्चन, अयोध्या पहुंचने पर भरत ने क्या महसूस किया? तो जब राम श्री राम को भेज दिया गया वनवास और पहुंचे कौन? भरत। भरत को जब खबर मिली तो वो कहाँ पहुंचे? अयोध्या। तो उनकी क्या हालत थी, उसका क्वेश्चन है। देखो, अयोध्या पहुंचने पर भरत को अयोध्या असामान्य लगी। कैसी लगी? एबनॉर्मल लगी। वहां का माहौल उन्हें बदला बदला लगा। उन्हें अनिष्ट की आशंका होने लगी। अनिष्ट यानी कि ये कुछ बहुत ही गलत हुआ है। जब उन्होंने सड़कें सूनी होने और बाग बगीचों में उदासी के माहौल का कारण पूछा तो उन्हें इसका कोई उत्तर नहीं मिला, यानी कि किसी ने भी उन्हें कोई आंसर नहीं दिया।
क्वेश्चन नंबर टू, भरत को रानी कौशल्या ने क्या कहा? देखो, आहत कौशल्या ने, आहत यानी कि हर्ट, कौशल्या जो थी श्री राम की मम्मी थी, वो हर्ट हो चुकी थी, ठीक है। उन्होंने भरत से कहा कि तुम्हारे पिता का निधन हो गया, यानी कि तुम्हारे फादर की डेथ हो गई है, अब अयोध्या का राज तुम्हारा है, लेकिन कैकेयी द्वारा राज लेने का अपनाया गया तरीका अनुचित था। राम को चौदह वर्ष के लिए वनवास दिया है, सीता और लक्ष्मण भी राम से राम के साथ वन गए हैं। तो हुआ दरअसल क्या, जब वो वहाँ पहुँचे भरत तो उन्हें और कोई तो कुछ बता नहीं पाया, सिर्फ कौशल्या जो माता थी उन्होंने उन्हें सारी बात कह सुनाई। Next question, question number three, Bharat ने अपनी माँ को किन शब्दों में धिक्कारा? यानी कि जब उसको पता चला कि उसकी मदर ने क्या क्या किया है तो उसने क्या क्या बोला उनको। भरत ने अपनी माँ को धिक्कारते हुए कहा, ये तुमने क्या किया माते, ऐसा अनर्थ, घोर अपराध, अपराधिनी हो तुम, वन तुम्हें जाना चाहिए था, राम को नहीं। तुमने पाप किया है माते, इतना साहस कहां से आया तुम्हें? किसने तुम्हारी बुद्धि भ्रष्ट की? उल्टा पाठ किसने पढ़ाया? ये अपराध अक्षम्य है। चलो अब देखते हैं next question, question number fourth, Bharat ने सभासदों के सामने अपनी क्या मंशा जताई, यानी कि अपनी मन की क्या जो फीलिंग थी क्या एक्सप्रेस की। देखो, भरत ने सभासदों के सामने अपनी मंशा जताते हुए कहा, मेरी माँ ने जो किया है उसमें मेरा कोई हाथ नहीं है। मैं राम की सौगंध खाकर कहता हूँ, मैं वन में राम के पास जाऊंगा, प्रार्थना करूंगा कि वे गद्दी संभालें और मैं दास बनकर रहूंगा। उनके मन में राम के लिए जो प्योर रिस्पेक्ट थी उन्होंने वो एक्सप्रेस की सबके सामने। क्वेश्चन नंबर फाइव, भरत वन जाने के लिए क्यों परेशान थे? भरत वन जाने के लिए भाई क्यों परेशान थे? राजा दशरथ की मृत्यु के बाद अयोध्या का सिंहासन खाली हो गया था। ये देखकर महर्षि वशिष्ठ ने भरत और शत्रुघ्न को बुलाकर राजकाज संभालने के लिए कहा। भरत ने मुनि का अनुरोध स्वीकार करते हुए राजगद्दी पर राम का अधिकार बताया। उन्होंने बोला कि इस पर मेरा कोई अधिकार ही नहीं है, इस पर तो मेरे बड़े भाई श्री राम उनका ही अधिकार है। अब राम की राज्य के सच्चे, राम ही राज्य के सच्चे अधिकारी हैं। राज्य का कार्यभार संभालना भी भरत पाप समझते थे। वो समझते थे कि ये मेरे लिए पाप है कि मैं जो उनकी जिम्मेदारी है वो चुरा रहा हूँ। उन्होंने वन जाने का निश्चय किया ताकि राम को अयोध्या वापस ला सकें। इसीलिए वो परेशान थे क्योंकि उन्हें जल्दी से जल्दी वन जाना था ताकि वो राम को वापस ला सकें। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। विराट सेना को आता देखकर लक्ष्मण को क्या संदेह हुआ? अब हुआ क्या, सारी सेना ली भरत ने और चल पड़े किधर, वन की तरफ, जहां श्री राम अपनी कुटिया बनाए बेचारे साधारण जिंदगी जी रहे थे। जैसे ही श्री लक्ष्मण जो कि उस समय गार्ड गार्ड की सिचुएशन में थे, मतलब प्रोटेक्शन कर रहे थे। एक ऐसा होता था कि दो लोग अपने कुटिया में आराम से हैं तो एक बंदा बाहर ध्यान रख रहा है कि कोई दुश्मन ना आ जाए। तो उसी सिचुएशन में कौन थे, लक्ष्मण थे। लक्ष्मण देखा कि बहुत बड़ी सेना हमारी तरफ आ रही है। अब लक्ष्मण थोड़े से मतलब इतने मैच्योर नहीं थे। तो उन्हें क्या हुआ था, जैसे ही उन्होंने देखा कि इतनी बड़ी सेना आ रही है, उन्होंने राम से जाके क्या बोला, उन्होंने बोला कि भैया मुझे लग रहा है कि ज़रूर भरत को पता चल गया है और वो हमें मारने आ रहा है, कि एक बार इन भैया को ख़त्म ही कर दो, बेफालतू की टेंशन ही खत्म। बट अब देखते हैं आंसर क्या है। लक्ष्मण पर्णकुटी के बाहर पहरा दे रहे थे। कोलाहल सुनकर वे वृक्ष पर चढ़ गए, पेड़ पर चढ़े और देखने लगे। उन्होंने विराट सेना को आता देखा। सेना का ध्वज उनका जाना पहचाना था। ध्वज यानी कि झंडा, उस पर लोगो होता है ना, ये अयोध्या की सेना थी। अयोध्या की सेना को अपनी ओर आता देख लक्ष्मण को संदेह हुआ कि भरत उन पर आक्रमण करने आए हैं और जान से मार डालना चाहते हैं। तो ये सोचा उन्होंने। क्वेश्चन नंबर सेवन, पहाड़ी पर पहुंचकर भरत ने क्या देखा और क्या किया? तो पहाड़ी पर पहुंचकर भरत ने देखा कि राम एक शिला पर बैठे हुए हैं, एक पत्थर पर। पास में ही सीता और लक्ष्मण बैठे थे। भरत दौड़ पड़े, वे राम के चरणों में गिर पड़े। शत्रुघ्न ने भी राम की चरण वंदना की, यानी कि उनके उनके चरणों की रिस्पेक्ट की, जाके पैर छुए उनके। महर्षि वशिष्ठ ने जब राम से अयोध्या लौटकर अपना दायित्व निभाने का आग्रह किया, रिक्वेस्ट की, तो उन्होंने क्या कहा, किसने क्या कहा? राम ने। लास्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा बड़ा है, चलो ध्यान से समझते हैं। देखो, महर्षि वशिष्ठ ने राम से कहा कि रघुकुल की परंपरा के अनुसार ज्येष्ठ पुत्र ही राजा का राज का अधिकारी होता है, इसीलिए तुम अयोध्या लौट चलो और राज कार्य के दायित्व को संभालो। तब राम ने कहा कि वे पिता की आज्ञा का पालन कर रहे हैं। उसने क्या बोला कि इस समय तो मैं अपने पिता की आज्ञा जो, जो क्या थी, चौदह वर्ष का वनवास, उसकी उसका पालन कर रहा हूँ। अब पिता की मृत्यु के बाद वे व-, उनका वचन नहीं तोड़ सकते। उन्होंने ये भी कहा, चाहे चंद्रमा अपनी चमक छोड़ दे, सूर्य पानी की तरह ठंडा हो जाए, हिमालय शीतल न रहे, समुद्र की मर्यादा भंग हो जाए, पर मैं पिता के वचनों का पालन अवश्य करूंगा। मैं उनकी आज्ञा से वन में आया हूं, अब भरत को ही राजगद्दी संभालनी चाहिए। और इसी के साथ सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो चुके हैं और ये चैप्टर भी पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है। क्लियर? चलो शुरू करते हैं without wasting a single minute. इसमें भी मुझे लग रहा है मैंने एक मिनट गवा दिया होगा। चलो चलो, मजाक बहुत हो गया। राक्षसों के प्रति सीता और राम के विचारों में क्या भिन्नता थी? पहले शुरू करने से पहले थोड़ा जूम कर लिया जाए। ओके, अब क्लियर दिख रहा है, राइट? चलो, तो क्वेश्चन क्या था, मैं तो भूल गया। राक्षसों के प्रति सीता, माता सीता और राम के विचारों में क्या डिफरेंस था? देखो, राक्षसों के प्रति राम का ये मत था कि राक्षसों का अंत कर देना चाहिए ताकि वो देवताओं का अनिष्ट, देवताओं का अनिष्ट न करें। तो वो राम क्या कहते थे कि भाई जितने भी ये राक्षस हैं इनको ख़त्म कर देना चाहिए ताकि ये किसी भी अच्छे इंसान का बुरा ना कर पाए। वो अपनी मायावी शक्ति से ऋषि मुनियों को भी कष्ट पहुंचाते हैं। भाई वहीं दूसरी ओर माता सीता का ये मत था कि राम बिना वजह राक्षसों का वध ना करें क्योंकि उन्होंने कोई अहित नहीं किया। तो माता सीता ये कह रही हैं कि राक्षसों को तो काम ही वही है, और जब उन राक्षसों ने श्री राम को कुछ नहीं बोला तो वो क्यों उनका वध कर रहे हैं? समझ रहे हो ये डिफरेंस? ओके जी, क्वेश्चन नंबर टू, लक्ष्मण ने शूर्पणखा के नाक कान क्यों काट दिए थे? भाई शूर्पणखा के नाक कान क्यों काटे गए थे, है ना? देखो हुआ क्या था, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। शूर्पणखा राम को देखकर उन पर मोहित हो गई, लट्टू हो गई थी एकदम, है ना। वो राम से विवाह करना चाहती थी। उसने माया से एक सुंदर स्त्री का रूप बना लिया और राम के पास चली गई। राम ने सीता की सीता की ओर संकेत करते हुए कहा कि ये मेरी पत्नी है, मेरा विवाह हो चुका है। राम के मना करने पर वो लक्ष्मण के पास चली गई। लक्ष्मण ने कहा कर मना कर दिया कि मैं तो राम का दास हूँ और मेरा मैं यहाँ शादी करने थोड़ी आया हूँ। तब शूर्पणखा ने क्रोध में आकर सीता पर झपट्टा मारा। तो शूर्पणखा गुस्सा हो गई, सीता के चक्कर में मेरी शादी नहीं हो पा रही, तो उसने झपट्टा मारा सीता पर। उसने सोचा कि राम इसी के कारण उनसे विवाह नहीं कर रहे हैं, इसको मैं खत्म कर देती हूँ। लक्ष्मण ने तत्काल उठ खड़े हुए, लक्ष्मण मतलब एकदम से उठ खड़े हुए और तलवार खींचकर शूर्पणखा के नाक कान काट दिए। और शूर्पणखा खून से लथपथ रोती बिलखती अपने भाई खरदूषण के पास गई। किसके पास? खरदूषण के पास। क्लियर? चलो जी अगला क्वेश्चन, रावण सीता हरण के लिए क्यों तैयार हो गया था? जो रावण वो कि वैसे तो वो बहुत बुद्धिमान था, शक्तिशाली था, समझदार था और ज्ञानी भी था, परंतु स्टिल वो ऐसा गलत काम करने के लिए क्यों तैयार हुआ? देखो, जब राम पंचवटी पहुंचे तो उन्होंने वहां अनेक राक्षसों का संहार कर दिया, बहुत से राक्षस मार दिए। एक बार खरदूषण ने अपनी पूरी सेना के साथ आक्रमण किया। तो हुआ क्या, अभी हमने देखा था ना कि शूर्पणखा के नाक कान काट दिए। शूर्पणखा का भाई था खरदूषण और शूर्पणखा का ही भाई था कौन? रावण। तो जब रावण को पता चला कि उसका जो भाई है कौन, खरदूषण, वो मारा गया अपनी पूरी सेना के साथ, तो राम लक्ष्मण राक्षसों की सेना के साथ घमासान युद्ध हुआ। अंत में राम की विजय हुई। कुछ राक्षस बचकर भाग निकले। उन्होंने उनके उनमें अकंपन भी था। उन्हीं राक्षसों में एक राक्षस कौन था? अकंपन। वो रावण के पास गया और उससे कहा कि राम को मारने का एक ही उपाय है, सीता का अपहरण। उसने जाके राम को बता दिया कि भाई राम को मारना ऐसे असंभव है लड़के, उसको मारने का एक ही तरीका है कि सीता का अपहरण कर लो और उसे अपने पास बुला लो, तभी उसे मारा जा सकता है। इसी के कारण इससे उनके प्राण स्वयं ही निकल जाएंगे। उसने क्या बोला, इससे वो इतने दुखी हो जाएंगे वो खुद ही मर जाएंगे। इससे रावण सीता हरण के लिए तैयार हो गए। ठीक है जी, चलो अकंपन कौन था, उसने रावण को क्या बताया? देखो, अकंपन खरदूषण की सेना का एक राक्षस था। राम के साथ युद्ध में जान बचाकर वे भाग आया था। वो सीधे रावण के पास पहुंचकर उसे युद्ध के सार उसने उसे युद्ध का सारा हाल सुनाया। उसने रावण से ये भी कहा कि राम कुशल योद्धा है, यानी कि राम एक बहुत ही बेहतरीन योद्धा है, उसे ऐसे हराया नहीं जा सकता। उनके पास विलक्षण शक्तियां हैं जिनको हराना बहुत ही मुश्किल है, उन्हें कोई नहीं मार सकता। उनको मारने का एक ही उपाय है, वो है सीता का अपहरण। उससे वो उनके प्राण खुद ही निकल जाएंगे।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। चलो, शूर्पणखा रावण के पास क्यों गई थी? शूर्पणखा भी रावण की बहन थी। शूर्पणखा लक्ष्मण द्वारा अपने अपमान से दुखी थी, बहुत दुखी थी भाई, बेइज्जती हो गई, ईगो हर्ट हो गया। उसने रावण को धिक्कारते हुए उसकी शक्ति को ललकारा और उससे कहा कि उसके शक्ति का क्या फ़ायदा यदि उसके होते हुए उसकी बहन की ये दुर्गति हो रही है। उसने बोला कि कैसा भाई है तू, तेरे में इतनी शक्ति और तू मेरी इतनी बेइज्जती देख रहा है, छी। बहुत ही उसने मजाक उड़ाया। अपने साथ हुए अपमान का बदला लेने के लिए उसने उकसाने, उसने क्या करा, उकसा दिया रावण को, बहुत उकसाया कि ये जाके बदला ले, लड़े। उद्देश्य से वह रावण के पास गई थी, उकसाने के उद्देश्य से। आ गया समझ में? चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स, रावण ने सीता हरण के लिए क्या योजना बनाई? रावण ने सीता हरण के लिए मारीच की सहायता लेने का निश्चय किया। मारीच कौन था? एक मायावी राक्षस था जो कि अपना रूप बदल सकता था। उसने डरा धमकाकर मारीच को इसके लिए तैयार कर लिया। इसके बाद रथ पर बैठकर रावण और मारीच पंचवटी पहुंच गए, जहां राम की कुटिया थी। राम की कुटी के समीप यानी कि पास में जाकर मारीच ने सोने के हिरण का रूप धारण कर लिया तथा कुटी के आसपास घूमने लगा। सोने का हिरण बनकर वहां पे घूमने लगा। अब सीता उस सुंदर हिरण पर मुग्ध हो गई और राम से उसे पकड़ कर लाने के लिए कहा। राम उसे पकड़ने के लिए बहुत दूर निकल गए। तो हुआ क्या, सीता बड़ी खुश थी। सीता को लगा ये तो बड़ा प्यारा है, इसको तो मैं चाहती हूँ पालना। तो उन्होंने राम से बोला कि आप इसे प्लीज़ पकड़ लाओ। और राम को भगाते हुए, क्योंकि वो मारीच था, बहुत दूर ले गया ताकि राम बहुत दूर चले जाएं। शंका होते हुए भी राम हिरण के पीछे क्यों गए? देखो, दस वर्षों तक वन में रहते हुए भी सीता ने राम से कभी कुछ नहीं मांगा था, इसीलिए हिरण का संदेह होते हुए भी राम सीता की बस इच्छा पूरी करने के लिए कहाँ चले गए? उस उसके हिरण के पीछे चले गए। पंचवटी के मार्ग में राम को कौन मिला? उनसे राम उसने राम से क्या कहा? पंचवटी के मार्ग में राम को एक विशाल का एक गिद्ध मिला। जब सीता माता जा चुकी थी तो उसके बाद जब राम उन्हें ढूंढ रहे थे माता सीता को, तो उन्हें रास्ते में कौन मिला था? एक विशाल का एक गिद्ध मिला जिसका नाम था जटायु। जिस जटायु ने माता सीता को बचाने के लिए बहुत लड़ाई करी थी और अपना एक पंख तक कटवा दिया था। सीता उसे देखकर डर गई थी तथा लक्ष्मण ने मायावी समझा। वे धनुष उठा रही उठा ही रहे थे कि जटायु ने कहा कि हे राजन, मुझसे मत डरो, मैं तुम्हारे पिता का मित्र हूँ, वन में तुम्हारी सहायता करूंगा। जब आप दोनों बाहर जाएंगे तब मैं सीता की रक्षा करूंगा। अरे नहीं, जटायु तो कौन था? जटायु तो उन्हें पहले ही मिल गया था, जो जब उनको देख के पहले तो सीता माता डर गई, सब डर गए। जब वो कहाँ पंचवटी जा ही रहे थे तभी मिल गया था। और जटायु को देखते ही जटायु खुद बोल पड़ा कि हे राजन, वो श्री राम को पहचान गया कि आप मुझसे डरो मत, मैं तो आपके पिताजी का मित्र हूँ। तो बस इसी के साथ सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं यहीं पे समाप्त, है ना। रावण ने सीता हरण के लिए क्या किया? भाई क्या किया? रावण ने सीता हरण के लिए तगड़ा प्लान बनाया। रावण सीता हरण के लिए मायावी मारीच को अपने साथ लाया था। मारीच ने सोने के हिरण का रूप धारण कर लिया और राम की कुटिया के आसपास घूमने लगा। अब सीता उसे देखकर मुग्ध हो गई और उसे पकड़ने के लिए उन्होंने राम से अनुरोध किया।
अब राम को कुटी से निकलता देख मायावी हिरण जोर जोर से दौड़ने लगा और वह उन्हें दूर तक ले गया। राम जब उसे पकड़ने के लिए असफल रहे तब उन्होंने उस पर बाण छोड़ दिया, जिससे वह जमीन पर गिर पड़ा। उसने अपने असली रूप में वापस आकर कहा जोर जोर से, सीते हे लक्ष्मण की ऐसी आवाज़ निकाली कि जैसे कि वो आवाज़ राम की हो, जिसे सुन सीता ने लक्ष्मण को राम की सहायता के लिए जाने पर मजबूर किया। लक्ष्मण के वहां से जाते ही रावण सीता का हरण करने में सफल हो गए। अब इसको इजी लैंग्वेज में समझाता हूँ। भैया ये तो बहुत ही सारी कहानी एक बार में दे डाली, कैसे समझे, टेंशन मत लो। रावण ने रावण जानता था कि राम को नॉर्मली नहीं हराया जा सकता, तो उनके साथ छल करना पड़ेगा। तो वो अपने साथ लेके गए छल के एक्सपर्ट मायावी मारीच को। ये एक ऐसा राक्षस था जो अपना रूप बदल सकता था, और उसने जाके रूप धारण कर लिया एक सोने के हिरण का और आसपास कुटिया के घूमने लगा। अब उसको देख कर जो सीता मा सीता मैया थी वो उसे देख के बड़ी खुश हो गई। वो बोली मुझे ये चाहिए। पिछले दस सालों से उन्होंने कुछ नहीं मांगा था राम से। तो राम भले ही उनको थोड़ा शक हुआ कि यार ये कैसे सोने का हिरण कैसे घूम सकता है यहाँ पे, बट स्टिल क्योंकि सीता ने मांगा था और सीता ने पहली बार कुछ मांगा है तो वो उसके पीछे चल दिए। उसको देख के वो हिरण भागने लगा राम को देख के, और राम को बहुत दूर ले गया। जब राम उसे पकड़ ही नहीं पाए हाथों से तो राम ने उस पर बाण छोड़ दिया। बाण उसके जैसे ही लगा वो वहीं पे गिर पड़ा। अब उसको पता था मरना तो निश्चित है, बट वो मरते मरते भी क्या कर गया, वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, हे सीते हे लक्ष्मण, ऐसी आवाज़ में जैसे कि राम को किसी ने मार डाला हो या फिर राम किसी मुसीबत में हो। जिसे सुन के माता सीता बड़ी दुखी हुई, टेंशन में आ गई, क्या हुआ राम को, क्या हुआ। तो उन्होंने ज़बरदस्ती लक्ष्मण को भेज दिया। इवन लक्ष्मण बोले कि नहीं माता, ये कोई छल है, कोई हमारे साथ गलत कर रहा है, है ना। तो तब भी वो नहीं मानी, वो बोली नहीं तुम कैसे भाई हो, धिक्कार है तुम पे, तुम अपने भाई को बचाने नहीं जा रहे हो। तो वो फाइनली उन्हें जाना ही पड़ा। और इतने में जब सीता अकेली थी तो रावण उन्हें उठा के ले गया। आ गया समझ में? थोड़ा बड़ा क्वेश्चन था, इतना बड़ा आएगा नहीं एक साथ, टेंशन मत लो। चलो, मारीच की मायावी पुकार सुनकर लक्ष्मण और सीता पर क्या प्रभाव पड़ा? मायावी मारीच की पुकार सुनकर लक्ष्मण ने अपनी चौकसी बढ़ा दी, यानी कि अपना जो फोकस था आसपास, क्योंकि उसे समझ में आ गया था कि कुछ तो गड़बड़ है। वह राक्षसों की अगली चाल की प्रतीक्षा कर रहे थे, लेकिन सीता वो आवाज़ सुनकर विचलित हो गई कि लक्ष्मण तो जानते थे कि श्री राम को ऐसे कोई हरा ही नहीं सकता, तो वो टेंशन में इस नहीं आए, वो बस ज़्यादा चौकन्ने हो गए कि आप देखते हैं इनकी अगली चाल क्या होगी। बट वो घबरा गई माता सीता। उन्होंने लक्ष्मण से कहा तुम जल्दी से उस दिशा में जाओ जिधर से आवाज़ आई है, तुम्हारे बड़े भाई परेशानी में फंस गए हैं, उन्होंने उन्हें सहायता की उन्होंने सहायता के लिए बुलाया है। जब लक्ष्मण ने इस मायावी चाल बताया तो सीता बुरा भला कहने लगी और क्रोधित हो गई। वो लक्ष्मण के मन में पाप बताने लगी। वो बोली कि तुम्हारे मन में पाप है, तुम जरूर अपने भाई को बचाना नहीं चाहते। उन्हें भरत का गुप्तचर बता दिया। उन्हें ये तक बोल दिया कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम भरत के गुप्तचर हो।
लाचार होकर लक्ष्मण को जाना ही पड़ा। चलो, लक्ष्मण के राम की खोज में जाने के बाद रावण ने क्या किया? अब जैसे ही लक्ष्मण भी चले गए राम की खोज में, रावण ने क्या किया? कुटी से लक्ष्मण के जाते ही रावण तपस्वी के भेष में, यानी कि एक ऋषि मुनि के भेष में आ पहुंचा। सीता ने साधु रूप में उनका स्वागत करना चाहता, करना चाहा तो उसने सीता को अपना परिचय देते हुए कहा कि मैं लंकाधिपति रावण स्वयं यहाँ तुम्हें लेने आया हूँ, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें रानी बनाकर रखूंगा। ये सुनकर सीता गुस्से में आ गई। वो कहने लगी कि मैं प्राण त्याग दूंगी पर तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी। रावण ने सीता की एक नहीं सुनी, उसने उन्हें खींचकर रथ पर बिठा लिया और रथ को लंका की ओर लेकर चल पड़ा। अब यहाँ पे पूरी स्टोरी नहीं है, बट आपको लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, मैं आपको इंटरेस्ट के लिए थोड़ी सी बता देता हूँ। आपको याद है ना लक्ष्मण रेखा, राम लक्ष्मण जाने से पहले एक लक्ष्मण रेखा बना के गए थे जिसके अंदर कोई भी नॉर्मल इंसान ऐसे जा ही नहीं सकता था। और सीता से बोल के गए थे कि प्लीज़ आप इस लक्ष्मण रेखा को पार मत करना। तो जब लक्ष्मण वहाँ वो पहुँचा, रावण ऋषि के भेष में, उसने बोला भिक्षाम दो। तो भिक्षा देने बेचारी सीता आई तो उसने बोला ऐसे तो नहीं, ये तो आप मेरी बेइज्जती कर रहे हो, आपको बाहर आना पड़ेगा। तो सीता बेचारी भोली भाली सी वो बाहर आ गई उसके, और उसके बाद उसने वो उसे ज़बरदस्ती घसीट कर सीता माता को ले गया अपने साथ। क्वेश्चन नंबर फोर, सीता ने रावण से बचाव की आशा न देख पाने के बाद क्या किया? जब सीता को लगा कि अब रावण से ऐसे नहीं बचा जा सकता तो उन्होंने क्या किया? सीता ने रावण के चंगुल से छूटने की काफ़ी प्रयास किया, मतलब बहुत कोशिश करी। गिद्धराज जटायु ने भी सीता को रावण से छुड़ाने का काफ़ी प्रयास किया। इवन गिद्धराज जो जटायु था, जो रावण राम को पहले मिला था, उसने भी बहुत लड़ाई करी, अपनी इवन जान तक दे दी, लेकिन सीता रावण से नहीं छूट पाई। रथ टूटने पर रावण ने सीता को तुरंत बाहों में दबाया और दक्षिण दिशा की ओर उड़ने लगा। इवन जटायु से लड़ाई के समय पूरा रथ टूट गया रावण का, पर रावण भाई शक्तिशाली था, उड़ना जानता था, तो उसने बाहों में मतलब ऐसे कंधे पे बिठाया सीता को और उड़ने लगा। अब ये देखकर सीता को रावण से बचने की आशा नहीं रही। उन्होंने अब क्या करा, अपने आभूषण यानी कि जितनी भी ज्वेलरी थी उनको थोड़ा थोड़ी दूर पे गिराना शुरू कर दिया, ताकि वो किसको नीचे जो लोग हैं उनको मिल जाए और ताकि राम को उसका पता चल जाए कि किस डायरेक्शन में सीता गई हैं। आभूषण बंदरों ने उठा लिए। उन्हें आशा थी कि वानरों के पास ये आभूषण देखकर राम को पता चल जाएगा कि सीता इसी मार्ग से गई हैं। ठीक है जी, ओके समझ में। चलो अगला क्वेश्चन, सीता ने रावण से राम के पराक्रम के बारे में क्या कहा? सीता ने रावण से क्या कहा राम के बारे में? सीता बार बार रावण को धिक्कारती रहीं। वो कहती रहीं कि तुम राम की शक्ति को नहीं जानते, वो तुम्हें अपनी दृष्टि से जलाकर राख कर देंगे। तेरा सारा वैभव मेरे लिए अर्थहीन है। वैभव यानी कि जितना भी तू अपनी शेखी झाड़ रहा है ना कि मेरे पास लंका है, ये है, वो है, तूने पाप किया है, राम के हाथों तेरा अंत निश्चित है। राम की इतनी प्रशंसा सुनकर रावण कुछ चिंतित हो गया। राम बड़े रावण तो टेंशन में आ गया, यार ये तो बहुत ज़्यादा तारीफ कर रही है यार, कहीं सच में ही कुछ होना हो जाए। अब जटायु कौन था, उसने रावण पर हमला क्यों किया?
जटायु एक गिद्ध था और गिद्ध और इंसान का मिक्सचर था। वो राम के पिता राजा दशरथ का एक मित्र भी था। रावण जब सीता को छल एवं बलपूर्ण बलपूर्वक वहां हरण कर वायु मार्ग यानी कि आसमान के रास्ते से ले जा रहा था, तब उसने सीता का विलाप सुनकर ऊंची उड़ान भरी और रावण के रथ पर हमला कर दिया। तब उसने, उसको पता था राम और सीता को, वो जानता था, तो उसने देखा कि रावण उठा के ले जा रहा है माता सीता को, तो वो जाके उनसे लड़ने लग गया। रावण के रथ पर हमला किया और रावण के रथ को शत विशत कर दिया, यानी कि एकदम तोड़ ताड़ दिया। अब रावण भी घायल हो गया। क्रोध में रावण ने जटायु के पंख काट डाले। जटायु जमीन पर आ गिरा और वो भी घायल हो गया। तो जटायु ने अपनी जान दे दी सीता को बचाने के लिए, मगर फिर भी रावण ज़्यादा शक्तिशाली था। रावण ने राक्षस राक्षसियों को क्या निर्देश दिया? रावण ने राक्षस राक्षसियों से ये कहा कि सीता को चोट ना पहुंचाएं, केवल उनको अपमानित करने का प्रयास करें। मतलब केवल उनको मुंह से आप बोलना है जो बोलना है, कोई हाथ नहीं लगाएगा सीता को। सीता से राम के बल पौरुष की प्रशंसा सुनकर रावण पर क्या प्रभाव पड़ा? जब सीता ने बहुत ज़्यादा तारीफ कर दी तो रावण पर क्या इफेक्ट पड़ा? अब सीता से राम के बल पौरुष यानी शक्ति की प्रशंसा सुनकर रावण चिंतित हो गया। उसने आठ बलिष्ठ राक्षसों को, मतलब बहुत ही शक्तिशाली राक्षसों को राम लक्ष्मण की निगरानी करने के लिए भेजा। उसने ये भी आदेश दिया कि मौका मिलते ही उनका वध कर दिया जाए। अगला, I hope last question, right. तो रावण ने सीता को कहाँ रखा और वहाँ पहरेदार क्यों, पहरेदारों को क्या निर्देश था, मतलब वहाँ के जो पहरेदार थे उनको क्या इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे? रावण ने सीता को अंतपुरा से निकालकर अशोक वाटिका, अशोक का जंगल था, उसमें अशोक वाटिका बनी हुई थी एक पेड़ के नीचे, उसमें बंदी बनाया। उस पर पहरा कड़ा दिया गया। उसने राक्षस राक्षसियों को स्पष्ट निर्देश दिया, यानी क्लियर इंस्ट्रक्शन दिए, सीता को किसी तरह का कोई कष्ट नहीं होना चाहिए, इसके, इसे, इसके मन को दुख पहुंचाओ, अपमानित करो, लेकिन सीता को कोई हाथ ना लगाए, ये ध्यान रखना, ठीक है। इसी के साथ चैप्टर हो चुका है समाप्त। शुरू करते हैं, ज़्यादा बात हो जाती है कभी कभी, है ना। चलो भाई, बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है। सीता को कुटी में ना देखकर राम की क्या दशा हुई, है ना। जब वापस आए राम तो उन्होंने देखा कि सीता तो कुटी में है ही नहीं, तो उनकी क्या दशा हुई। मायावी मारीच को मार गिराने के बाद राम कुटी की ओर दौड़ भागे। वहां जब उन्होंने सीता को नहीं देखा तो कुटी के आसपास बहुत, कुटी के आसपास उनकी बहुत तलाश की, बहुत ढूंढा। जब वे कहीं नहीं मिली तो वे शोक से व्याकुल हो गए। शोक से यानी कि दुख से। राम सीता को पुकारते रहे और आवाज़ पेड़ों से टकराकर हवा में विलीन हो जाती, यानी कि वो गायब हो जाती, कोई वापस आवाज़ ही नहीं दे रहा था उनको। यहाँ तक कि पशु पक्षियों की चहक भी लुप्त हो गई, एकदम सब कुछ शांत हो गया। उन्होंने नदी, पेड़ पौधे, हाथी, शेर, फूल, चट्टान, पत्थरें सबसे सीता के बारे में पूछा। वे अपनी सुध-बुध खो बैठे थे, मतलब अपने होश खो बैठे थे। शोक में वे ये सब भूल गए थे कि पौधे तथा चट्टान नहीं बोलते। विलाप करते हुए राम ने लक्ष्मण से कहा, मैं सीता के बिना नहीं रह सकता। उनकी मानक स्थिति, मानसिक स्थिति क्या थी? विक्षिप्त जैसी हो गई थी, एकदम ही खराब हो गई थी।
क्वेश्चन नंबर टू, लक्ष्मण को आता देखकर राम की क्या दशा हुई? मतलब जब राम कहाँ भाग रहे थे? उस सोने के हिरण के पीछे। उन्होंने देखा कि वहीं पे लक्ष्मण भी आ गए, तो क्या हुआ? लक्ष्मण को कुटी छोड़ता अपनी तरफ आता देखकर राम के मन में अनिष्ट की आशंकाएं और भी बढ़ गईं, मतलब कुछ गलत होने की। वो सोचने लगे कि अकेली सीता को राक्षस उठा ले गए होंगे। वो लक्ष्मण से क्रुद्ध थे, गुस्से में थे। उन्होंने लक्ष्मण का बायां हाथ जोर से पकड़ लिया और दोनों भाई आशंकित थे, मतलब जल्दी जल्दी वो वापस जाने लगे। लक्ष्मण ने किस प्रकार राम का ढांढस बंधाया, यानी कि उनको कैसे हिम्मत दी? लक्ष्मण ने राम से कहा कि आप आदर्श पुरुष हैं, आपको धैर्य रखना चाहिए। हम मिलकर देवी सीता की खोज करेंगे, जहां भी होगी हम उन्हें ढूंढ निकालेंगे। सीता हमारी प्रतीक्षा कर रही होंगी, अब ये रोने का समय नहीं है, चलिए। सीता की खोज में मार्ग में भटकते हुए लक्ष्मण ने क्या क्या देखा? सीता की खोज में मार्ग में यानी कि रास्ते में भटकते भटकते राम लक्ष्मण ने रथ के टुकड़े, मरा हुआ सारथी और मरे हुए घोड़े देखे। वहीं उन्हें सीता के बालों के साथ गुथी पुष्पमाला भी पड़ी मिली। पुष्पमाला यानी कि फूलों की माला। थोड़ी दूर पर उन्होंने पक्षीराज जटायु को देखा। उसके पंख कटे हुए थे, वह खून से लथपथ था। जटायु ने उन्हें सीता के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी। चलो अगला क्वेश्चन, राम ने सीता की खोज में दक्षिण दिशा की ओर जाने का निश्चय क्यों किया? देखो, सीता के वियोग में जब राम विलाप कर रहे थे, उसी समय आश्रम के आसपास घूमने वाले हिरणों का एक झुंड उनके समीप आया। राम को लगा कि वे हिरण संभवतः सीता के बारे में कुछ जानते हैं और उन्हें बताना चाहते हैं। राम ने उनसे सीता के विषय में पूछा। हिरणों ने सिर उठाकर आसमान की ओर देखा और दक्षिण दिशा की ओर भाग गए। राम ने संकेत समझ लिया और सीता की खोज में दक्षिण दिशा की ओर ही जाने लगे। अगला क्वेश्चन, राम को जटायु किस हाल में मिला और उसने क्या बताया? देखो, राम को जटायु लहूलुहान एकदम खून में अवस्था में मिला। उसके पंख कटे हुए थे तथा वह अंतिम सांसें गिन रहा था। उसने राम को बताया कि सीता को रावण उठा ले गया है। सीता का विलाप सुनकर उसने रावण को चुनौती दी थी। उसने रावण का रथ तोड़ दिया था, उसके सारथी और घोड़े को मार दिया था, परंतु सीता के हरण करने से न बचा सका। रावण ने उसके पंख काट डाले और सीता को लेकर दक्षिण पश्चिम दिशा में उड़ गया। जटायु ने राम को पूरी बात बता दी। सूचना देने के बाद जटायु ने अपने प्राण त्याग दिए और वो नहीं रहा। राक्षस कंबद ने राम लक्ष्मण की क्या सहायता की? देखो, राक्षस था एक कंबद ने दोनों भाइयों राम और लक्ष्मण को पंपा सरोवर के पास ऋष्यमूक पर्वत पर जाने के लिए कहा। किसके पास? ऋष्यमूक पर्वत पर। क्यों? क्योंकि वहां पे रहता था वानर राज सुग्रीव, कि वो वहीं उनका क्षेत्र था। वो निर्वासित जीवन बिता रहे हैं, मतलब निर्वासित एकदम देश निकाला दिया हुआ अकेले। उन्होंने कहा कि सुग्रीव की वानरी सेना सीता की खोज में आपकी मदद करेगी।
अगला क्वेश्चन, शबरी कौन थी और कहाँ रहती थी? शबरी मंगत ऋषि की शिष्या थी। मंगत ऋषि एक टाइम के बड़े ऋषि थे, उनकी शिष्या थी। वह पंपा सरोवर के पास बने मतंग ऋषि के आश्रम में रहती थी। उसकी आयु बहुत हो गई थी, बहुत बूढ़ी हो गई थी, शरीर जर्जर हो गया था, लेकिन आंखें ठीक नहीं, आंखें ठीक थीं। वो हर पल राम की प्रतीक्षा करती थी। राम को आश्रम में आता देख शबरी बहुत खुश हुई। उसने उनका बहुत स्वागत किया और उसे बेर भी खिलाए। इसीलिए आज भी ये कहा जाता है कि शबरी के बेर, क्योंकि वो उन्हें सिर्फ मीठे बेर खिला रही थी। तो बस इसी के साथ इतना ही था ये चैप्टर। क्वेश्चन नंबर वन, सुग्रीव ऋष्यमूक पर्वत पर क्यों रहते थे? देखो, सुग्रीव किष्किंधा के वानर राज बाली के छोटे भाई थे, है ना। किष्किंधा जो जगह थी वहाँ के जो राजा थे वो सब बंदर थे, तो उन्हें वानर राज कहते थे। वहाँ का जो राजा था वो था बाली, उसके छोटे भाई थे। अब पिता, पिता की मृत्यु के बाद, यानी कि जब फादर की डेथ हो गई, बड़े भाई बाली राजा बने। शुरुआत में दोनों भाइयों के बीच काफ़ी प्रेम था, दोनों अच्छे भाई दोस्त थे, लेकिन बाद में किसी बात को लेकर मत मतभेद इतना बड़ा हो गया कि बाली ने सुग्रीव को जान से मार डालना चाहा और उसकी पत्नी पर भी अपना अधिकार कर लिया। अपनी जान बचाने के लिए सुग्रीव को ऋष्यमूक पर्वत पर जाना पड़ा। सिंपल बात, दोनों भाइयों में लड़ाई हो गई और जो बड़ा भाई था उसने बोल दिया तू चले जा, नहीं तो तेरी जान, तो तेरी तो मैं जान ले लूँगा। और उसकी जो बीवी थी उसको भी उसने उस पर अधिकार जमा लिया। चलो अगला क्वेश्चन, सुग्रीव ने हनुमान को कहाँ और किस लिए भेजा? सुग्रीव ने हनुमान पर भरोसा, सुग्रीव को हनुमान पर बहुत ही भरोसा था, अतः सुग्रीव ने हनुमान को उन दोनों युवकों, जो कि कौन थे, राम और लक्ष्मण, के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए भेजा, जो उसी ओर चले आ रहे थे। सुग्रीव ने उन्हें बाली के गुप्तचर गुप्तचर समझा। सुग्रीव को क्या लगा, ये कहीं बाली के कोई एजेंट तो नहीं जो हमें हमारा पता लगाने आ रहे हों, तो इसीलिए सुग्रीव थोड़ा घबरा गए थे। इसीलिए उन्होंने पहले किसको भेजा, हनुमान को। क्वेश्चन नंबर थ्री, राम लक्ष्मण से ऋष्यमूक पर्वत आने का प्रयोजन जानकर हनुमान मुस्कुराए मुस्कुराने क्यों लगे? जब राम और लक्ष्मण की बात सुनकर हनुमान को पता चला कि उनका रीजन एक्चुअल में क्या था, तो वो क्यों हंसने लगे? राम लक्ष्मण से उनके ऋष्यमूक आने का उद्देश्य जानने के बाद हनुमान मुस्कुराने लगे। वो समझ गए थे कि राम और सुग्रीव दोनों की स्थिति एक जैसी है, दोनों को एक दूसरे की मदद चाहिए, इसीलिए वे मित्र हो सकते हैं। राम अयोध्या से निका, निकाले गए हैं और सुग्रीव किष्किंधा से। राम की पत्नी को रावण उठा ले गया और सुग्रीव की पत्नी उसके भाई ने छीन ली। दोनों के पिता और दोनों के पिता नहीं है। मतलब जो हनुमान थे उन्हें लगा अरे इन दोनों में तो बड़ी सिमिलैरिटी, इनकी तो दोस्ती हो जाएगी आपस में। क्वेश्चन नंबर फोर, राम सुग्रीव से क्यों क्षुब्ध हो गए, यानी कि थोड़े दुखी क्यों हो गए? राम की सहायता से किष्किंधा का राजा बनने के बाद सुग्रीव अपने रंग रंग से वचन भूल गए। क्या हुआ, रा, जो राम थे वो सुग्रीव से क्यों हो गए, दुखी क्यों हुए थे? तो हुआ क्या था, जब राम ने उनकी मदद कर दी सुग्रीव की और उन्हें राजा बना दिया किष्किंधा का, तो एक कुछ टाइम बाद वो अपना वचन जो था भूल गए। कौन? सुग्रीव। तो इस बात के लिए राम थोड़े दुखी हो गए। उधर राम, सुग्रीव और वानरी सेना की प्रतीक्षा किष्किंधा में कर रहे थे। जो राम थे वो बेचारे सुग्रीव और उसकी वानरी सेना की प्रतीक्षा कर रहे थे। सुग्रीव ने राम को वचन दिया था कि लंकारोहण तथा सीता की खोज में वे उनकी सहायता करेंगे।
वर्षा ऋतु बीत जाने के बाद भी उन्होंने अपने वचन को नहीं निभाया, इसीलिए राम क्षुब्ध हो गए थे। आगे समझ में? लंकारोहण यानी कि लंका पर चढ़ाई करना है, लंका पे जाके आक्रमण करना, लंकारोहण से पहले राम ने क्या किया? लंकारोहण से पहले राम ने वानरी सेना को चार टोलियों में बांटा, चार टीम में। इसके अलावा राम चाहते थे कि वानरों की सेना भेजने से पहले होशियार और चतुर दूत को लंका भेजा जाए, किसी ऐसे इंसान को जो वहां की सारी खबर लेके आए। उनमें अंगद दक्षिण जाने वाले अग्रिम दल के नेता बने। इसी दल में हनुमान, नल और नील भी थे। उन्होंने हनुमान को बुलाकर अपनी अंगूठी दी और कहा कि सीता से भेंट होने पर उन्हें ये दिखाना, वो समझ जाएंगी कि तुम्हें मैंने भेजा है। तो उन्होंने एक निशानी दे दी कि अगर सीता से मिलो तो उसे ये दिखा देना, तभी वो समझेगी कि मैंने भेजा है। अगला, बाली का वध किस प्रकार हुआ? बाली जो था किसका बड़ा भाई था? सुग्रीव का बड़ा भाई था। उसका वध हुआ कैसे था? देखो, किष्किंधा पहुंचकर सुग्रीव ने बाली को चुनौती दी राम के कहने पर। उस समय बाली अंतपुर में रानी तारा के पास था। रानी तारा कौन थी? सुग्रीव की वाइफ थी। पत्नी के समझाने के बावजूद वह पैर पटकता बाहर आया और हाथ को हवा हवा में लहराया। वह घूस से सुग्रीव को मारना चाहता था। घूसे से, मतलब सॉरी घूस बोल रहा हूँ, घूसे से, मतलब वो इतना गुस्सा था कि एक घूसा मार के सुग्रीव को मारना चाहता था। पर तभी राम का बाण उसकी छाती में लगा और वो लड़खड़ा कर गिर पड़ा। उसके मरते ही राम, लक्ष्मण और हनुमान पेड़ की ओर से बाहर निकल आए। तो इस तरीके से किसका, बाली का वध किया श्री राम ने। सीता की खोज में वानरी सेना उद उधेड़बुन में क्यों पड़ गई थी? मतलब एकदम कंफ्यूजन में क्यों पड़ गई थी, उन्हें कुछ रास्ता क्यों नहीं मिल रहा था? देखो, लंकारोहण से पहले राम ने वानरी सेना को चार टोलियों में विभक्त किया, डिवाइड किया। अब दक्षिण की ओर जाने वाली टोली किष्किंधा से चली। विशाल समुद्र को देखकर वहां सभी हिम्मत हार गए। इतना बड़ा समुद्र दिख ही नहीं रहा, आगे कहाँ तक जाना है, सब बेचारे हिम्मत हार गए। तभी वहां उन्हें जटायु का भाई संपाति मिला। जटायु का भाई था संपाति। उसने उन्हें बताया कि रावण सीता को लंका ले गया है। उसने उन्हें ये बता दिया कि रावण इसी डायरेक्शन में गया है। अब समुद्र को पार करना उन सब के लिए असंभव था और वे सीता की खोज का काम पूरा किए बिना किष्किंधा वापस भी नहीं जाना चाहते थे। इसी कारण वानरी सेना उधेड़बुन में लग गई। उधेड़बुन यानी कि कैसे न कैसे करके कुछ ढूंढना, प्रॉब्लम का सोल्यूशन। इसके साथ चैप्टर हो गया समाप्त। चक दे फटे। लंका जाते हुए मार्ग में हनुमान को किन किन बाधाओं का सामना करना पड़ा? तो जब लंका जाते हुए हनुमान को कई प्रकार की बाधाओं का सामना करना पड़ा। रास्ते में एक राक्षसी सुरसा आई। उसका शरीर विराट था, यानी कि बहुत ही बड़ा था। वो हनुमान को खा जाना चाहती थी। अब पवन पुत्र हनुमान उसे चकमा देकर आगे बढ़ गए। वे उसके मुंह में घुसकर और तत्काल निकलकर आगे बढ़ गए। आगे उन्हें सिंगिका नाम की एक और राक्षसी का सामना करना पड़ा। उसने हनुमान की परछाई पकड़ ली। इससे वे अचानक आसमान में ठहर गए। हनुमान को उस पर क्रोध आया। उन्होंने सिंगिका को मार डाला और आगे बढ़े। तो ऐसे छोटे छोटे राक्षस उन्हें मिलते गए और सबका वध कर करके या फिर चकमा दे दे के आगे बढ़ते गए।
क्वेश्चन नंबर टू, हनुमान के छलांग लगाने पर महेंद्र पर्वत पर आए परिवर्तन को अपने शब्दों में लिखिए। भाई हनुमान के छलांग लगाने पर, हनुमान ने जब छलांग लगाई तो जो महेंद्र पर्वत जहां से वो कूदे थे, मतलब छलांग लगाई थी, उस पर क्या डिफरेंस आया। देखो, जब जामवंत ने हनुमान से कहा कि सीता की खोज सिर्फ आप ही कर सकते हैं, तब हनुमान उठे और धरती को प्रणाम करके एक ही छलांग में महेंद्र पर्वत पर पहुंच गए। हनुमान के छलांग लगा लगा छलांग से पर्वत दरक गया, मतलब हिल गया, वृक्ष कांपने लगे, पशु पक्षी चीत्कार करने लगे, चट्टानें आगे आग के गोलों की तरह दहक उठी। हनुमान इन सब बातों से बेखबर वायु गति से आगे बढ़ते गए। कई स्थानों पर जल के झरने फूट पड़े, कहीं धुआं उठने लगा। हनुमान इतने शक्तिशाली थे। आज भी हम हनुमान जी की पूजा क्यों करते हैं? क्योंकि उनकी शक्ति इतनी थी कि उन्हें शायद खुद भी आइडिया नहीं था। जिस पर्वत पे उन्होंने पैर भी रखा उस पर्वत की हालत खराब हो गई, वहाँ के जानवर इधर से उधर भागने लगे डर के मारे। ऐसे थे श्री हनुमान। अब हनुमान ने लंका में सीता की खोज किस प्रकार की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है, ध्यान से सुनना। देखो, लंका पहुंचकर हनुमान ने शाम ढलने पर नगरी में प्रवेश किया। पहले वो बहुत देर इंतजार करते रहे, उसके बाद ही वो नगर में प्रवेश हुए, कहीं उन्हें कोई देख ना ले। हनुमान ने रात के अंधेरे में रावण के महल का कोना कोना छान मारा, परंतु सीता जैसी कोई स्त्री वहां नहीं मिली। रात में उन्होंने पूरा महल ढूंढा पर उन्हें सीता जैसी कोई भी स्त्री नहीं मिली। फिर उन्होंने सभी राक्षसों के घर छान लिए, पशुशालाएं भी देख ली हैं जहाँ पे जानवर रहते हैं। अंत में उन्हें वाटिका दिखाई दी, यानी कि जंगल जैसा, जिसमें अशोक के बड़े बड़े वृक्ष लगे थे। वह दीवार लांघकर वाटिका में पहुंचे, वो एक वृक्ष पर चढ़कर बैठ गए। उन्हें एक वृक्ष के नीचे राक्षसियों का झुंड दिखाई दिया। उन्हें राक्षसियों के बीच बैठी एक स्त्री दिखाई दी। उनका चेहरा मुरझाया हुआ और दयनीय था, यानी कि जिसपे लाचार चेहरा। वो देखते ही पहचान गए कि ये और कोई नहीं सीता है। इस तरह हनुमान सीता को खोजने में सफल हो गए। चलो, रावण ने सीता को अपने वश में करने के लिए क्या-क्या प्रयास किया था? रावण ने अपने वश में करने के लिए सीता को हर तरह से डराया, लालच दिया। सीता कांप रही थी। उन्होंने रावण का तिरस्कार किया। रावण ने सीता से कहा, सुमुखी मैं तुम्हें स्पर्श नहीं करूंगा, मतलब सुमुखी लड़की मैं तुम्हें हाथ नहीं लगाऊंगा जब तक स्वयं ऐसा नहीं चाहोगी कि मैं तुम्हें अपनी रानी बनाना चाहता हूँ। मेरी बात मान लो, तुम्हें अपनी रानी बनाना चाहता हूँ, मेरी बात मान लो और सुख भोगो और आनंद से रहो। मतलब उसने उनसे पूरा लालच दिया, पर यह अच्छी बात थी कि उसने कभी उन पर हाथ नहीं लगाया। हनुमान लंका को देखकर चकित हो गए। मतलब क्या, हनुमान लंका को देखकर चकित हो गए क्यों? क्योंकि लंका इतनी सुंदर थी। लंका नगरी देखने के लिए हनुमान एक पहाड़ी पर चढ़ गए। वहां से चारों ओर नजर दौड़ाई। लंका सोने की सुंदर नगरी थी, पूरी सोने से बनी हुई। उन्होंने ऐसा नगर कभी नहीं देखा था। चारों ओर मटकते बागीचे और हरे भरे पेड़ तथा भव्य भवन थे। राक्षस नगरी में इतनी सुंदरता को देखकर ही हनुमान चकित हो गए। उन्होंने सोचा ये राक्षस नगरी है। हनुमान ने सीता को देखकर कैसे पहचाना?
देखो, अचानक वाटिका के एक कोने से राक्षसियों की हंसी सुनाई पड़ी। जब वो वाटिका में बैठे थे तो उन्हें हंसी सुनाई दी कुछ राक्षसियों की। हनुमान पेड़ से चिपक कर नीचे की डाली पर आ गए। उन्होंने राक्षसियों के बीच एक शोकग्रस्त दुर्बल दयनीय स्त्री को देखा। शोकग्रस्त यानी कि एकदम बहुत ही बुरी दुखी हालत में। उनका चेहरा मुरझाया हुआ था, वह उदास और दयनीय लग रही थी। वो अत्यंत दुर्बल भी हो गई थी, मतलब बहुत कमज़ोर भी थी। उनका शोकग्रस्त चेहरा देखते ही हनुमान ने अनुमान लगा लिया कि यह और कोई नहीं, सीता माँ है। हनुमान ने पेड़ से नीचे उतरकर सीता को अपना परिचय किस प्रकार दिया? देखो, हनुमान पेड़ से नीचे उतरे, सीता को प्रणाम कर राम की अंगूठी उन्हें दी और बोले, हे माता, मैं राम का दास हूँ, उन्होंने मुझे यहाँ भेजा है। सीता के मन की शंका दूर करने के लिए उन्होंने सीता द्वारा पर्वत पर फेंके गए आभूषणों की याद दिलाई। तब जाकर सीता के मन में संदेह दूर हुआ। मतलब उन्हें याद, उन्होंने याद दिलाया कि माता आप याद करो, जब रावण आपको उठा के ले जा रहा था आपने कुछ आभूषण फेंक दिए थे, मैं उन्हीं बंदरों में से था और मैंने वहाँ आपको देखा था। तो इससे उन्हें भरोसा हो गया कि हाँ, राम ने ही भेजा है। लंका छोड़ने से पहले हनुमान ने लंका में उत्पात क्यों मचाया? अब लंका जाने से पहले राम ने लो सॉरी हनुमान ने पूरी लंका जला डाली, ऐसा क्यों हुआ था? हनुमान को सीता का पता लगने के बाद इसकी सूचना राम को अति शीघ्र देना चाह रहे थे, पर लंका छोड़ने से पहले वे रावण से मिलना चाहते थे। अतः रावण से मिलने का अब एक ही तरीका था कि लंका में उत्पात मचाया जाए। अब रावण से मिलना था तो क्या करते, पूरी लंका में उन्होंने ऐसी तैसी कर दी। अब अतः अब उन्होंने लंका में उत्पात मचाया और उनके राक्षसों को मार डाला। तो राक्षस भागे भागे राजमहल गए और इसकी सूचना रावण को दी। अंततः मेघनाद ने, जो कि हनुमान का एक बेटा था, मेघनाद ने हनुमान को बांधा और रावण के पास ले गया। चलो, हनुमान ने लंका से किष्किंधा लौटकर राम से क्या कहा? हनुमान जब वापस आ गए तो उन्होंने क्या बताया? हनुमान ने लंका से किष्किंधा लौटकर राम को सीता के द्वार सीता के द्वारा दिया गया अपना एक आभूषण चूड़ामणि दिया। मतलब जैसे राम ने एक अंगूठी दी थी, उसी तरह सीता ने एक चूड़ामणि, यानी कि जो हाथ में पहनते हैं चूड़ा, वो दी, ताकि उसे देख के राम को भी एक निशानी मिल जाए कि वो सीता से ही मिल के आया है। हनुमान ने सीता से अपनी भेंट का विस्तार से वर्णन करते हुए कहा कि वो बहुत ही व्याकुल हैं, बहुत इंतज़ार कर रही हैं, बहुत चिंता है, वे सदा राक्षस राक्षसियों से घिरी रहती हैं, वे आपकी प्रतीक्षा में हैं। उन्होंने कहा है यदि श्री श्री राम दो महीने में यहाँ नहीं आएंगे तो पापी रावण मुझे मार डालेगा। तो बस, ओहो, एक क्वेश्चन और हमारा बचा, हनुमान से सीता का समाचार जानकर वानरों की क्या प्रतिक्रिया हुई, क्या एक्टिविटी थी? दूसरे किनारे सागर तट पर प्रतीक्षा कर रहे वानर, यानी कि लाखों बंदर, हनुमान से सीता का समाचार जानकर किलकारियां भरने लगे। बंदर कैसे करते हैं, किल किल किलकारियां भरते हैं ना, तो वो खुश होने लगे। खुशी में उनका जंगल से में उत्पात बढ़ गया। उन्होंने रास्ते में कई वन उजाड़ दिए, फल खाए और फेंक फेंके। सभी वानर खुशी में कूदते हुए किष्किंधा पहुंच गए और राम को सीता की सूचना दी। वहां पहुंचकर हनुमान ने राम को सीता द्वारा दिया गया आभूषण चूड़ामणि दे दिया। देखा, तो इसी के साथ पूरा चैप्टर हो चुका है समाप्त। क्वेश्चन नंबर वन, रावण को क्या समझाने का प्रयत्न किया और क्यों?
रावण पर इसका क्या असर हुआ? देखो, सबसे पहले तो किसने किया था? विभीषण, जो कि उनका छोटा भाई था। विभीषण ने रावण को ये समझाने का प्रयास किया कि आप सीता को वापस लौटा दें, राम से युद्ध करना ठीक नहीं है, इसी में सबकी भलाई है। सीता के मिल जाने पर राम लंका पर आक्रमण नहीं करेंगे और लंका विनाश से बच जाएगी। ये महाविनाश के संकेत हैं। विभीषण की बात सुन रावण को क्रोध क्रोध आ गया, मतलब वो क्रोध से भड़क उठा। उसने विभीषण से कहा, तुम भाई नहीं शत्रु हो, तुम्हें मुझे तुम्हारी सहायता की आवश्यकता नहीं है। ये सुनकर रावण ने उसे वहां से चले जाने का निर्देश किया कि तुम चले जाओ यहाँ से, कुछ अच्छी बात करो, क्या बकवास कर रहे हो। अब विभीषण लंका से निकलकर कहाँ पहुंचे और वहां किन से मिले? देखो, रावण से क्रोधित होकर विभीषण को लंका से चले जाने के लिए कहा। रावण ने क्रोधित होकर विभीषण को लंका से जाने को कह दिया, भाई तू निकल जाए यहाँ से। विभीषण चार सहायकों के साथ लंका से निकलकर राम के शिविर में जा पहुंचे। तो वो किसके पास चले गए? राम के पास। वो सुग्रीव के माध्यम से राम से मिले। वो सुग्रीव को जानते थे। राम ने विभीषण को अपना शरणागत एवं मित्र बनाकर उनका स्वागत किया। यानी कि भले ही वो सामने वाली टीम से आए थे, पर ऐसा नहीं राम ने उन पर हमला कर दिया, मार दो इसको तो ये रावण का भाई है। उन्होंने उनको दोस्ती करी और उनसे मित्रता तक करी, मतलब उनको अपने साथ रखा। राम की सेना के सामने कौन सी एक बड़ी चुनौती थी, उस चुनौती को उस चुनौती का सामना कैसे किया? देखो, अब राम की सेना को लंका पर आक्रमण करने के लिए समुद्र को पार करना ही सबसे बड़ी चुनौती थी। राम तीन दिन तक समुद्र से विनती करते रहे कि वह रास्ता दे दे, लेकिन वो नहीं माना। इस कारण राम क्रोधित हो गए। उनके क्रोध को शांत करने के लिए समुद्र ने उन्हें एक उपाय बताया कि उन्हीं की सेना का नल नामक एक वानर पुल बना सकता है। नल ने अगले दिन पुल बनाना आरंभ कर दिया। पांच दिन में पुल बनकर तैयार हो गया। सबसे पहले विभीषण और उनके पीछे वानर सेना उस पुल से समुद्र पार कर कर कहाँ चले गए? लंका पहुंचे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, कुंभकर्ण कौन था? उसने युद्ध भूमि में क्या किया? उसका अंत किस प्रकार हुआ? तो कुंभकर्ण रावण का भाई था। युद्ध भूमि में कुंभकर्ण को देखते ही वानर सेना में भगदड़ मच गई। वानर सेना उसका मुकाबला नहीं कर पाई। उसने हनुमान और अंगद को भी घायल कर दिया। यह देख राम और लक्ष्मण ने बाणों की वर्षा कर कुंभकर्ण को मार गिराया। कुंभकर्ण सदा के लिए धरती पर सो गया। तो कुंभकर्ण बहुत ही विशाल, बहुत ही बड़ा था। छह महीने सोता था, छह महीने जगता था। उसको स्पेशली जगाया गया था ताकि वो उस लड़ाई में लड़े। अगला क्वेश्चन, रावण ने कुंभकर्ण को क्यों जगाया? भाई अभी बताया मैंने आपको। रावण को जब अपनी सेना के अनेक महाबलियों यानी कि बहुत शक्तिशाली लोगों के मारे जाने की सूचना मिली तो उसने स्वयं सेना की कम कमान संभाल ली, मतलब वो खुद लीडर बन गया। राम के बाणों से उसका मुकुट धरती पर जा गिरा। अब जब वो लड़ रहा था, राम ने उसका जो मुकुट था वो गिरा दिया। इससे वो उसकी बेइज्जती हो गई, लज्जित हो गया, वो वापस लौट भागा। उसे अब तक राम की शक्ति का पता भी नहीं चला था, पता चल गया था, मतलब अब उसे अब तक राम की जो शक्तियां थी उसका आइडिया हो गया था। इसीलिए उसने अपने सबसे शक्तिशाली भाई जो कि कुंभकर्ण था उसको जगा दिया।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, लक्ष्मण का उपचार किस प्रकार हुआ? यानी कि लक्ष्मण को तीर लग गया था, है ना, पर लक्ष्मण को किस तरीके से बचाया गया। घायल लक्ष्मण को उठाकर हनुमान रण क्षेत्र से दूर ले गए, लड़ाई से दूर ले गए। वैद्य सुषेण को बुलाया गया। हनुमान को संजीवनी बूटी लाने के लिए भेजा गया और बूटी आने पर इलाज शुरू किया। धीरे धीरे रक्त का रिसाव यानी कि रक्त का बहना बंद हो गया, घाव भर गया। संजीवनी का प्रभाव चमत्कारी था। हनुमान को बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी, हनुमान को भेजा था संजीवनी लेने और वो पूरा का पूरा पहाड़ ही उठा लाए थे क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रहा था कौन सी एग्जैक्टली बूटी है। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। युद्ध भूमि में लक्ष्मण कैसे अचेत हुए तथा उनका इलाज कैसे किया गया। ऑलमोस्ट सेम क्वेश्चन है, बस स्टार्टिंग का पहला पार्ट कि कैसे हुए वो देख लेते हैं। लक्ष्मण और रावण का भीषण युद्ध हुआ, रावण और लक्ष्मण। तभी राम और विभीषण भी वहां आ गए। अपने शत्रु राम की सेना के साथ विभीषण को देखकर रावण आग बबूला हो गया। रावण उसे देशद्रोही मानता था। उसने विभीषण के ऊपर निशाना साधा, किंतु लक्ष्मण ने उसे उसके बाण बीच से काट दिया। रावण के दूसरे घातक बाण के सामने लक्ष्मण आ गए और विभीषण को बाण लगने से बच गया। यानी कि राम एक्चुअली में जो लक्ष्मण जो रावण था वो अपने बाण किस पे चला रहा था? अपने भाई पे, क्योंकि वो उस पर गुस्सा था कि उसने देशद्रोह किया है। पर बीच में कौन आ गया? लक्ष्मण ने उन्हें बचा लिया और लक्ष्मण के बाण लग गया और वो बेहोश हो गए। हनुमान उन्हें रणक्षेत्र से रणक्षेत्र से दूर ले गए, वहां संजीवनी बूटी लाए और वैद्य सुषेण ने उनका पूरा इलाज किया। चलो अगला क्वेश्चन, ऐसी कौन सी घटना घटी जिसे सुनकर रावण असंभव कहते हुए चीख उठा? देखो, नल के द्वारा पुल बनाने का काम पांच दिनों में तैयार होने के बाद उस पुल से राम की पूरी सेना समुद्र पार कर लंका पहुंची। पुल बनने की बात पर रावण काफी आश्चर्यचकित हुआ। समुद्र पर पुल कैसे बन सकता है? इस बात पर वो असंभव कहते हुए चीख पड़ा, चिल्लाया, असंभव, कैसे पुल बन सकता है समुद्र पर? और इसी के साथ असंभव कह के हमारा चैप्टर भी पूरी तरह हो गया खत्म। क्वेश्चन नंबर वन, विभीषण राम को लंका में रुकने का आग्रह क्यों कर रहे थे? जब पूरी लंका राव, मतलब रावण को हरा दिया, लंका जीत ली, तो विभीषण ने राम से आग्रह किया, रिक्वेस्ट की कि प्लीज आप यहीं रुक जाओ, बट राम ने मना कर दिया। क्यों? अब देखते हैं। विभीषण चाहते थे कि राम कुछ दिनों के लिए लंका में रुक जाएं और थोड़ा विश्राम कर लें, उनकी थकान भी उतर जाएगी और वो नगर का भ्रमण भी कर लेंगे, घूम भी लेंगे। इसके अलावा विभीषण की ये भी इच्छा थी कि राम के सानिध्य से उन्हें उन उन्हें उनसे रीति नीति सीखने का मौका मिलेगा। सानिध्य यानी कि उनके गाइडेंस में उन्हें उनसे रीति नीति सीखने का मौका भी मिल जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर टू, विभीषण ने कहाँ जाने का आग्रह राम से किया? विभीषण राम के सानिध्य में रहना चाहते थे, यानी कि उनके गाइडेंस में रहना चाहते थे। उन्होंने राम से ये अनुरोध किया कि वे उनके राज्याभिषेक में शामिल होना चाहते हैं, यानी कि वो उनके साथ अयोध्या जाना चाहते हैं। इसीलिए उन्होंने राम के साथ अयोध्या चलने की अनुमति मांगी। राम ने उनका आग्रह स्वीकार कर लिया। इसके लिए यात्रा व्यवस्था विभीषण पर छोड़ी गई कि भाई कैसे जाना ये तुम्हारे ऊपर है। विभीषण का पुष्पक विमान राम, लक्ष्मण और सीता के साथ सुग्रीव, हनुमान तथा विभीषण को अयोध्या ले जाने के लिए तैयार था। तो चलो हो गया नहीं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, राम ने लंका में रुकने के लिए विभीषण का आग्रह स्वीकार क्यों नहीं किया था? देखो, विभीषण चाहते थे कि राम कुछ दिनों के लिए लंका में ही रुक जाएं, पर राम ने इसे स्वीकार करने में असमर्थता प्रकट की, यानी कि मैं कर ही नहीं सकता। राम के वनवास के चौदह वर्ष पूरे हो चुके थे। भरत द्वारा प्रतीक्षा किए जाने के कारण वे तुरंत लौट जाना चाहते थे। चौदह वर्ष की अवधि से अधिक देह होने पर भरत अपने प्राण दे सकते थे, इसीलिए राम ने लंका में रुकने का आग्रह स्वीकार अस्वीकार कर दिया। उन्हें जो भरत आया था, भरत ने क्या बोला था, अगर आप चौदह वर्ष के एक दिन भी लेट आओगे ना तो मैं प्राण त्याग दूंगा, मतलब मैं रह ही नहीं पाऊंगा आपके बिना। तो इसीलिए वो जल्दी से जल्दी भरत के पास जाना चाहते थे। नंदीग्राम में राम का स्वागत कैसे हुआ? नंदीग्राम में राम का भव्य स्वागत हुआ। आकाश राम की जयघोष से गूंज उठा। राम ने विमान से उतरकर भरत को गले लगाया और माताओं को प्रणाम किया। भरत आश्रम के अंदर से राम की खड़ाऊं ले आए तथा उन्होंने खड़ाऊं को स्वयं राम के पैरों में पहनाया। चारों तरफ खुशी का वातावरण था तथा सभी की आंखों में खुशी के आंसू थे। इसी दिन हम दिवाली मनाते हैं। हनुमान और भरत के भेंट का वर्णन करें, जब वो मिले थे उसको एक्सप्लेन करो। हनुमान वायु वेग से उड़कर नंदीग्राम पहुंचे, वायु की स्पीड से। वहां उन्होंने भरत को बताया कि राम का वनवास पूरा हो गया है, वे प्रयाग पहुंच चुके हैं, वे उन्हीं की आज्ञा से यहाँ आपके पास पहुंचे हैं। ये सुनकर भरत की खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। उनकी आंखों में खुशी के आंसू थे। इस शुभ सूचना के लिए वह हनुमान को धन्यवाद दे रहे थे। उनके चेहरे पर केवल प्रसन्नता का भाव था। हनुमान उनसे विदा लेकर राम के पास लौट गए। हनुमान की बात थी, ठीक है, हनुमान से जब भरत मिले थे। अगला क्वेश्चन, राम की राज्याभिषेक का वर्णन करें। राम का राज्याभिषेक उसका जरा एक्सप्लेन करो। राम के राज्याभिषेक पर पूरी अयोध्या नगरी दीपमालाओं से सजी जगमगा रही थी। पूरा नगर सजाया गया था, फूलों की सुगंध चारों तरफ फैल रही थी, वाग यंत्रों की झंकार सुनाई दे रही थी। राम का राज तिलक मुनि वशिष्ठ ने किया। माताओं ने आरती उतारी, मंगलाचरण गया, मंगलाचरण गाया गया, मतलब मंगलाचरण यानी कि बहुत ही अच्छे अच्छे गीत गाए गए, मंगल मंगल। लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न उनके पास ही खड़े थे, हनुमान नीचे बैठे थे। इस प्रकार चारों ओर खुशी का वातावरण था। राम ने सीता को एक बहुमूल्य हार दिया। किसने? राम ने सीता को एक बहुमूल्य। सीता ने अपने गले का हार उतारकर सेवक हनुमान को भेंट कर दिया। वो सोच रही थी किसको दें किसको दें, राम ने बोला जिसको तुम सबसे ज़्यादा अच्छा मानती हो उसको दो। तो वो उन्होंने किसको दिया था? हनुमान को दिया था। और इसी के साथ हमने पूरी बाल राम कथा आज कंप्लीट कर ली है with explanation and with question answers. पूरी सीरीज़ कैसी लगी, मतलब बहुत ही मज़ा आया इसको पढ़ के, इसके क्वेश्चन आंसर्स करके। आप भी ज़रूर बताना आपका एक्सपीरियंस कैसा था, ठीक है। चैनल पे आपको सभी सब्जेक्ट्स की वीडियो भी मिलती है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बाकी सारी वीडियोस को भी देखो और उनका फीडबैक मुझे दो, ठीक है। क्योंकि अब आप एक फैमिली बन चुके हो यार, इतना हम आगे आ गए हैं तो फैमिली तो तुम हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।